हेलो बच्चों, आप सभी को मेरा नमस्कार। इंडिया के इस बेहतरीन चैनल Competition Wallah पर आपका मोस्ट welcome. बेटा जो ये सीरीज है UMEED, आज हमारा कौन सा लेक्चर है, इसका सेकंड लेक्चर है। इस सीरीज के बारे में मैं जितना बोलूं उतना कम है, क्योंकि वो आपको दिख जाएगा कुछ लेक्चर्स के बाद, क्योंकि ये वो सीरीज है बेटा जो ऐसा बच्चा जिसकी उम्मीद बिल्कुल खत्म हो चुकी है उसके अंदर भी, आप समझ रहे हो ना, उम्मीद को एक्टिवेट कर देगी और उस बच्चे को भी मेडिकल कॉलेज में एंटर कराने में कैपेबल है। आप समझना मेरी बात, क्योंकि ये वो सीरीज है, क्योंकि इसको हम सबने मिलकर के बहुत उम्मीद के साथ, समझना मेरी बात, उन बच्चों के लिए डिजाइन किया है जिनकी उम्मीद बिल्कुल खत्म हो चुकी है, उनको भी हम मेडिकल कॉलेज में इस सीरीज से पहुंचा सकते हैं। और जिसकी रैंक, समझना मेरी बात, टेन, टेन रैंक आ रही है तो उसको हम बूस्ट कर सकते हैं फर्स्ट रैंक के अंदर। आप समझ पा रहे हो ना मेरी बात, जिसकी जो भी रैंक आ रही है, जिसकी जो भी एबिलिटी है, उस रैंक को बूस्ट करने में यह सीरीज बहुत हेल्पफुल है। तो ये सुपर सीरीज है बेटा, ठीक है, हर मायने में सिंगल शॉट में हर लेक्चर को, हर चैप्टर को फिनिश करने वाली है। और इस सीरीज में आप सोचो ओनली 2021, ठीक है, लेक्चर्स हैं ईच सब्जेक्ट के। सोचो आपने पूरी ईयर स्टडी की और इस सीरीज के अंदर ओनली हर सब्जेक्ट के 2021 लेक्चर, कंपेरेटिव देखोगे तो इसका वेटेज बहुत ज्यादा है। हम इस सीरीज को बहुत मन से, आप समझना मेरी बात, इसमें हर उस पॉइंट को हमने जिक्र किया है बेटा जो NEET में आने वाला है और NEET में जहां से क्वेश्चन बनता है विद वेटेज। तो ये सीरीज सुपर सीरीज है हर बच्चे के अंदर। मैं कह रहा हूं अगर आपने, ये मेरा मतलब फुल कॉन्फिडेंस है, अगर आपने इस सीरीज को मन से ज्वाइन किया, यानी ज्वाइन करने का मतलब है मन से देखा, समझा और ब्रेन में सेट किया, सिलेक्शन से कोई रोक नहीं सकता, पक्की बात है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बेटा सुपर सीरीज, ठीक है। तो इस सीरीज के अंदर जो क्रैश कोर्स के नाम से लॉन्च है, इस सीरीज के अंदर हमारा एक लेक्चर कंप्लीट हो चुका है, आज सेकंड लेक्चर है। आज हम COCKROACH सिंगल शॉट में फिनिश करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं बेटा COCKROACH. तो जब भी COCKROACH की बात आती है तो आपको ध्यान रखना होगा बेटा, पहले पैरा से दो क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी होती है। अगर आप COCKROACH के बारे में पूछेगा तो आपको ध्यान अलग रखना है। और इंडिया में जो मोस्ट कॉमन स्पीसीज है COCKROACH की, पेरीप्लानेटा अमेरिकाना, इसके बारे में पूछता है तो आपको अलग कंसेप्ट याद रखना है। क्योंकि COCKROACH की बात करेगा, COCKROACH की बात करेगा तो उसके साइज का ध्यान रखना। एनसीईआरटी ने क्या दे रखा है, वन फोर से लेकर के थ्री इंचेस। और अगर यही COCKROACH का साइज वो सेंटीमीटर में पूछेगा तो आप बोलोगे 0.6 से लेकर के 7.6 सेंटीमीटर, यहां से क्वेश्चन आएगा। जरा सी गलती गड़बड़ हो सकती है, ध्यान रखना। COCKROACH पूछा है तो ये डेटा याद रखना है। और पेरीप्लानेटा अमेरिकाना जो इंडिया में मोस्ट कॉमन स्पीसीज है, लार्जेस्ट COCKROACH होता है, इसके साइज की बात करेगा तो आपको क्या ध्यान रखना है, थ्री फाइव, समझ रहे हो, सॉरी थर्टी फोर से लेकर के फिफ्टी थ्री सेंट 53 मिलीमीटर जो सेकंड पैरा में दे रखा है। तो दो लाइनें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, साइज पर बेस्ड हैं और डायरेक्ट क्वेश्चन आपको मिलने की प्रोबेबिलिटी होती है। तो पहली लाइन तो समझ में आ गई होगी बेटा, साइज। अगर हम साइज की बात करते हैं, साइज रेंज COCKROACH की कितनी होती है, वन फोर्थ इंचेस से लेकर के थ्री इंचेस, क्लियर है बिल्कुल। और सेंटीमीटर में पूछेगा 0.6 से लेकर के 7.6 सेंटीमीटर पहला। और अगर पेरीप्लानेटा अमेरिकाना की बात करता है तो in case of Periplaneta americana, ठीक है, जो इंडिया में मोस्ट कॉमन COCKROACH है, इसका साइज कितना होगा? थ्री फोर से लेकर के five three, three four five three, ऐसे याद रखना, मिलीमीटर। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन बनता है, बच्चे गलत कर देते हैं क्योंकि साइज में कंफ्यूजन हो जाता है। अगर COCKROACH का साइज इंचेस में वन फोर से लेकर के थ्री इंचेस, अगर COCKROACH का साइज सेंटीमीटर में पूछा है 0.6 से लेकर के 7.6 सेंटीमीटर, और अगर COCKROACH में पेरीप्लानेटा अमेरिकाना जो लार्जेस्ट इंडियन COCKROACH है बेटा, मोस्ट कॉमन COCKROACH है, ठीक है, उसके बारे में पूछेगा तो मैंने बताया थ्री थर्टी फोर से लेकर के 53 मिलीमीटर। बस दो पॉइंट तो एकदम क्लियर है आपको, साइज पर कंफ्यूजन नहीं होगा। अब एक क्वेश्चन और बनता है यहां पर, ठीक है, ये दो तो बहुत इंपॉर्टेंट लाइन हो ही गई बेटा, इस पर एकदम याद रखना है, अलग से नोटेबल पॉइंट लिखोगे तो ओनली यही लाइन लिखनी है आपको, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन एक आया हुआ है, ये कहां मिलता है भाई? ऑल ओवर बर्ड COCKROACH पाए जाते हैं, ठीक है। ये नॉक्टर्नल होता है बेटा, नॉक्टर्नल मतलब होता है, आप समझते हो ना, नाइट के टाइम पर जो एनिमल एक्टिवेट होते हैं उनको नॉक्टर्नल बोलते हैं, और जो डे के टाइम पर एक्टिवेट होते हैं डायूर्नल होते हैं, ठीक है। तो ये नॉक्टर्नल होता है, रात में ही एक्टिवेट होते हैं। ओमनीवोर्स होते हैं, यानी सब कुछ खा सकते हैं, यहां तक कि अपनी स्पीसीज को भी खा जाते हैं, इसलिए कैनिबलिज्म टर्म भी यूज कर सकते हो इनके लिए। कहां पर रहते हैं भाई? जितने भी डैम प्लेसेस होते हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। इसके अलावा ठीक है, ये ठीक है, जितने भी घर घर होते हैं, हर घरों में हर किचन का पार्ट है, इसीलिए ये सेवरल डिसीज के लिए वेक्टर का भी काम करते हैं। ये भी क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी रहती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पैरा यहां साइज का ध्यान रखना है, और दूसरा कहां मिलते हैं, ओमनीवोरस होते हैं बेटा, और फाइलम ऑर्थोपोडा में इंक्लूडेड हैं। ऑर्थो मतलब ज्वाइंट, पोडा मतलब अपेंडेजेस, यानी आप समझ रहे हो लेग, ठीक है। तो ऐसे एनिमल जिनके अपेंडेजेस या लेग में जॉइंट्स होते हैं, ठीक है, all animal are included Arthropoda, it is the largest phylum of animal kingdom, आप जानते ही हो। तो ये दो चार बातें आपको ध्यान रखनी है। अब बात करते हैं पेरीप्लानेटा अमेरिकाना की, क्योंकि आपके सिलेबस में जो है वो पेरीप्लानेटा अमेरिकाना है, ब्लाटा ओरिएंटलिस नहीं है। तो पेरीप्लानेटा अमेरिकाना की नंबर वन बात याद रखनी है साइज, नंबर टू बात याद रखनी है विंग्स। अगर हम पेरीप्लानेटा अमेरिकाना के विंग्स की बात करते हैं, ठीक है, तो विंग्स के केस में ध्यान रखना है आपको, इसके विंग्स बेटा मेल में भी होते हैं और फीमेल में भी होते हैं, wings present in both sex, ठीक है, wings present in both Male and female. But male में जो विंग्स होते हैं बेटा वो लार्ज होते हैं, साफ साफ मेल का दे रखा है उन्होंने, ठीक है। Beyond the tip of the abdomen in case of male. Male में जो विंग्स होते हैं वो एब्डोमेन की टिप से भी बियॉन्ड होते हैं, लार्ज होते हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सेकंड लाइन, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखनी है। अब बात आती है इसकी, भाई बॉडी को थ्री पार्ट में डिवाइड किया है, वो तो हम बताएंगे ही आपको, हेड, थोरैक्स, एब्डोमेन, कॉमन सी बात है। और इसका जो हर पार्ट है वो एक काइटिन की प्लेट से मिलकर के बना है, ठीक है भाई। डोर्सल साइड में एक प्लेट होगी, लेटरल साइड में दो प्लेट होंगे और वेंट्रल साइड में एक प्लेट होगी, एक सेगमेंट बन गया। ऐसी सेकंड सेगमेंट, क्योंकि इसमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने को मिलता है, बॉडी में ट्रू सेगमेंटेशन देखने को मिलता है, यानी इसकी बॉडी सेगमेंटेड है और आप जानते भी हो, ठीक है भाई। अर्थवॉर्म आपके सिलेबस में है, उसमें भी मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने को मिलता है, ठीक है। COCKROACH आपके सिलेबस में है, इसमें भी मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने को मिलता है, ठीक है। और इसके अलावा और कहां मिलता है मेटामेरिक सेगमेंटेशन? आप बोलोगे कॉर्डेटा। और मेटामेरिक सेगमेंटेशन का मतलब आप समझते ही हो, ठीक है, बॉडी एक्सटर्नली और इंटरनली दोनों तरीके से सेगमेंटेड होती है। इंटरनली सेगमेंटेशन का मतलब बच्चे कंफ्यूज होते हैं, यानी position of internal organ according to external segmentation अगर फिक्स है, इसका मींस है कि बॉडी इंटरनल भी सेगमेंटेड है। सेगमेंट का होना नहीं, position of internal organ according to external segmentation, it is called internal, it is called metameric segmentation. समझ गए ना मेरी बात? तो इसकी बॉडी थ्री पार्ट में डिवाइडेड है और हर पार्ट डिफरेंट डिफरेंट किससे सेगमेंट मिल, मिलके बनता है और हर सेगमेंट का फॉर्मेशन थ्री फोर प्लेट से होता है, एक डॉर्सल, एक नीचे वेंट्रल और दो लेटरल। तो अब मैं बात करता हूं इन प्लेट्स को बोलते क्या है, स्क्लेराइट्स, जो काइटिन का एक्सोस्केलेटन बनाते हैं, ठीक है। तो entire body is covered by hard chitinous exoskeleton, hard chitinous exoskeleton, ठीक है। और इन ईच सेगमेंट, यानी एक्सोस्केलेटन की बात कर रहे हैं, हैज हार्ड इन प्लेट, इनको क्या बोलते हैं, स्क्लेराइट्स। अगर हम स्क्लेराइट्स की बात करते हैं तो उसी के बारे में बता रहे हैं। ये स्क्लेराइट्स बेटा भाई टर्गाइट्स डोर्सल साइड में होते हैं, ठीक है, स्टर्नाइट्स वेंट्रल साइड में होते हैं और सारे के सारे आपस में ज्वाइंट होते हैं, किसके through, thin flexible articulating membrane, इसको बोलते हैं आर्थरोइडल मेम्ब्रेन। इसको एक्सप्लेन भी कर देते हैं और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अगर हम इसके एक्सोस्केलेटन की बात करते हैं बेटा, एक्सोस्केलेटन, तो इसका जो एक्सोस्केलेटन है बेटा, क्या बोलते हैं इसको, किससे मिलकर बनाता है, काइटिनियस प्लेट। इन काइटिनियस प्लेट को हम बोलते हैं क्या है, स्क्लेराइट्स।
यहां तक की बात आपको यहां तक क्लियर हो गई, वे किससे मिलकर बना है? स्क्लेराइट से मिलकर बना होता है। अब जो डोर्सल वेंट्रल की बात कर रहा हूं और हम डोर्सल वेंट्रल की बात करते हैं तो उसको भी एक्सप्लेन करेंगे बहुत अच्छे से बेटा। अगर इन प्लेट की बात करते हैं तो हर सेगमेंट में एक प्लेट डोर्सल साइड पर होगी बेटा, एक प्लेट वेंट्रल साइड पर होगी, ठीक है, और दो प्लेट लेटरल साइड पर भी होंगे। और इन चारों प्लेटों की बात करते हैं तो चारों प्लेट बेटा मूवेबल होते हैं, आर्टिकुलेट करते हैं एक दूसरे के ऊपर, क्योंकि इनको आर्टिकुलेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होते हैं? यहां पर कुछ मेम्ब्रेन्स हैं, इनको बोलते हैं आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन, जो इन प्लेटों को एक दूसरे से ऊपर आर्टिकुलेट कराने में कैपेबल हैं। आप समझ पा रहे होगे मेरी बात। इसीलिए ये मेम्ब्रेन एक्चुअल में इन प्लेटों को आर्टिकुलेट करा रहे हैं, मींस इन प्लेटों के बीच में जॉइंट क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, articulation between joint, so it is called arthroidal membrane. Ortho means joint, और ऐसी मेम्ब्रेन जो जॉइंट का काम कर रही है, इन प्लेटों को एक दूसरे के ऊपर आर्टिकुलेट करा रही है, सो इट इज कॉल्ड बेटा क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन। ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन बोलो या आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन बोलो, आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन। एक बात क्लियर होगी भाई, ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन या आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन। तो यहां तक मुझे लगता नहीं है किसी को कोई डाउट होना चाहिए। अब पता तो होना चाहिए कि इन प्लेटों के नेम क्या है बेटा। अब ये क्वेश्चन आता है भाई, जो ऊपर की साइड प्लेट है इसको क्या बोलते हैं? भाई ऊपर वाली साइड क्या हो गई? डोर्सल। नीचे वाली साइड क्या हो गई? वेंट्रल। तो जो डोर्सल साइड पर प्लेट होगी डोर्सल, इसको क्या बोलेंगे? टर्गाइट्स। कहां पर होगी? Dorsal side. ये क्वेश्चन आ सकता है, डोर्सल प्लेट को क्या बोलते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी की लाइन है। अच्छा, वेंट्रल साइड पे जो प्लेट होगी क्या बोलेंगे इसको? स्टर्नाइट्स। कहां पर होगी? Ventral side. अगर भूल भी जाओ तो कैसे याद रखोगे भाई? अगर आपका वेंट्रल पोर्शन देखा जाए तो वेंट्रल पोर्शन कहां है? ये वाला वेंट्रल पोर्शन है जहां माउथ होता है। तो यहां स्टर्नम कहां होता है आपका? वेंट्रल साइड में होता है। वर्टिब्रल कॉलम कहां होते हैं? डोर्सल साइड में होते हैं। तो आपका स्टर्नम वेंट्रल, तो इसकी स्टर्ना, स्टर्नाइट्स, स्टर्नम से याद रहेगा, स्टर्नाइट्स वेंट्रल साइड, क्लियर है बिल्कुल। और लेटरल साइड पे जो प्लेट होती है वो क्या है? प्लूरा या प्लूरॉन, प्लीरॉन, ये लेटरल प्लेट होती है। नंबर में टू होगी बेटा दोनों साइड, लेफ्ट एंड राइट। इन चारों प्लेटों को आपस में आर्टिकुलेट कराने वाले मेम्ब्रेन्स को क्या बोल रहे हैं? ऑर्थोरॉइडल, जो ऑर्थो ज्वाइंट क्रिएट कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर आर्टिकुलेशन करा रहे हैं, so it is called articulating membrane. इसके अलावा यहां पर कुछ मसल्स भी होते हैं बेटा, ठीक है, जो इन दो प्लेट को आपस में कनेक्ट करते हैं, डोर्सल वाली प्लेट और वेंट्रल वाली प्लेट। तो इन मसल्स को हम बोलते हैं क्या?
भाई जो भाई टर्गा को स्टर्ना से जोड़ रही है, so it is called tergosternal muscles. क्या बोलने वाले हैं इनको? Tergosternal muscles, tergosternal muscles. तो टर्गोस्टर्नल मसल्स का रोल रेस्पिरेशन में होता है, हम आगे बताने वाले हैं आपको कहां पर हेल्प करते हैं, help in respiration, help in respiration. तो एक्चुअल में ये रेस्पिरेशन में हेल्प करने वाली मसल्स हैं। तो ये समझ में आया होगा बेटा टर्गोस्टर्नल मसल का कंसेप्ट क्या है, यानी अब एकदम क्लियर है इन चारों प्लेटों की पोजीशन क्या है, इनके बीच में ऑर्थोरॉइडल या आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन का रोल क्या है, टर्गोस्टर्नल मसल्स का रोल क्या है और इन प्लेटों की पोजीशन क्या है, और इन प्लेटों को बोलते क्या है, स्क्लेराइट्स। किससे मिलकर बने होते हैं, काइटिन। टिप्स पर होना चाहिए। तो एक बात हमारी मॉर्फोलॉजी क्लियर, ठीक है। और मॉर्फोलॉजी के बाद अगर हम बात करते हैं, इस डायग्राम को हम आगे लेते हैं, बॉडी सेगमेंट, डायग्राम को भी समझाएंगे क्योंकि डायग्राम से क्वेश्चन आता है, ठीक है। एक बार फिनिश कर लें इसको, फिर लेके चलते हैं। बॉडी सेगमेंट, अब मॉर्फोलॉजी की बात, मॉर्फोलॉजी में बात आती है बॉडी सेगमेंट, तो उसकी बॉडी को थ्री पार्ट में डिवाइड किया है, एनसीईआरटी की ही लाइन है। तो बॉडी सेगमेंट की अगर बात करते हैं तो यहां बॉडी को थ्री पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। एक तो हेड नंबर वन, नंबर टू आप बोल सकते हो थोरैक्स, नंबर थ्री आप बोल सकते हो एब्डोमेन। अगर हम हेड की बात करते हैं तो हेड में सेगमेंटेशन, थोरैक्स में सेगमेंटेशन और एब्डोमेन में सेगमेंटेशन क्या होता है, एनसीईआरटी ने हेड के बारे में तो दे रखा है, इनके बारे में डिटेल नहीं दे रखा। हम तीनों को कंपाइल करते हैं, ठीक है, during embryonic stage, embryo, adult. तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में बात करते हैं तो हेड में बेटा सिक्स सेगमेंट होते हैं। कितने सेगमेंट होते हैं? सिक्स सेगमेंट होते हैं। और एडल्ट में आके कितने रह जाते हैं? ओनली यहां पर सिंगल सेगमेंट रह जाता है, यानी फाइव सेगमेंट आपस में, सिक्स सेगमेंट आपस में फ्यूज करके, यानी फाइव आपस में फ्यूज करके एक सिंगल सेगमेंट रह गया, ठीक है। यानी यहां पर एक सेगमेंट में रिमेनिंग फाइव फ्यूज करके या सिक्स आपस में फ्यूज करके कितना सेगमेंट रह गया? वन इन एडल्ट। तो एडल्ट की थोरैक्स में ओनली वन सेगमेंट होता है। थोरैक्स में ध्यान रखना है दोनों ही स्टेज में, दोनों ही स्टेज में थ्री थ्री सेगमेंट्स होते हैं, तो इसलिए कॉमन आपको याद रहेगा। और एब्डोमेन की बात करते हैं बेटा तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में इलेवन सेगमेंट होते हैं, बट एडल्ट में आके ओनली टेन सेगमेंट रह जाते हैं। मींस यह क्वेश्चन बहुत अच्छा बन सकता है क्योंकि एनसीईआरटी की लाइन सिर्फ हेड के ऊपर दे रखी है कि हेड का फॉर्मेशन, भाई हेड में सिंगल सेगमेंट होता है जो सिक्स सेगमेंट के फ्यूज होने से बनता है, ये एनसीईआरटी की लाइन है। तो ऐसी क्वेश्चन बन सकता है कि ऐसी कौन सा पार्ट है जिसमें कह सकते हो कि एम्ब्रियोनिक स्टेज, ठीक है, और एडल्ट में सिमिलर सेगमेंट देखने को मिलते हैं, थोरैक्स। तो तीनों ही इंपॉर्टेंट है, पर एनसीईआरटी के हिसाब से फर्स्ट लाइन वेरी इंपॉर्टेंट, यानी एम्ब्रियोनिक स्टेज में टोटल सेगमेंटेशन की अगर हम बात करते हैं बेटा तो कितने सेगमेंट होंगे, ठीक है, यहां देखने को मिलेंगे ट्वेंटी सेगमेंट, और एडल्ट में टोटल सेगमेंट देखने को मिलेंगे फोर्टीन सेगमेंट।
तो ये तो हमने बॉडी को डिवाइड कर दिया सेगमेंटेशन। तो ठीक है, अब हम यहां डिटेल में पढ़ने वाले हैं एक एक के बारे में, हेड के बारे में, थोरैक्स के बारे में और एब्डोमेन के बारे में। एकदम एनसीईआरटी कंसेप्चुअल आपके ब्रेन में सेट करने वाले हैं। तो हम पहले बात करते हैं हेड। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो हेड होता है उसकी कवरिंग क्या होती है, भाई कौन कौन से प्लेट होते हैं जो हेड को बनाते हैं। एक डोर्सल साइड पर भी होगा, वेंट्रल साइड पर भी होगा, दो लेटरल साइड पर भी होंगे और फ्रंट पर भी होगा, ठीक है। तो हेड को बनाने के लिए भाई टर्गाइट, स्टर्नाइट्स, प्लूरॉन नहीं होते, सेम वैसे ही प्लेट होते हैं पर नाम अलग होता है, और एक फ्रंट पर भी प्लेट लगा हुआ होगा, ठीक है। तो इन प्लेटों का पोजीशन पता होना चाहिए, नाम पता होना चाहिए, ठीक है। और क्वेश्चन जो बनता है वो किस प्लेट से, समझना, माउथ पार्ट अटैच होते हैं और किस टाइप के होते हैं, ये चीज एनसीईआरटी में है। तो हेड में सबसे पहले हम एक साथ लिख रहे हैं यहाँ, जो हमारा नंबर ए पॉइंट आएगा हेड में, ठीक है, covering and mouth part of head, covering and mouth part. तो ये हेड पे क्या क्या मिलेंगे आपको, कवरिंग हम बात करेंगे और साथ में माउथ पार्ट की बात करेंगे। तो बहुत ट्रिकली हम लेके चल रहे हैं इसको समझना। ट्रिकली का मतलब कुछ इस तरीके से करेंगे कि आपके ब्रेन में सेट हो जाए, लिखाएंगे तो भूल जाओगे। अगर हम हेड की बात करते हैं तो जो मानो हेड की एक प्लेट कहां होती है, डोर्सल साइड पर, एक दो प्लेट कहां होती है, लेटरल साइड पर, समझना मेरी बात। एक प्लेट कहां होगी हेड की, आप बोलोगे वेंट्रल साइड पर। ये तो बात तो समझ में आ गई आपको, अभी चार प्लेट दिख रही है आपको, एक डोर्सल साइड पर दिख रही है, दो लेटरल साइड पर दिख रही है और एक वेंट्रल साइड पर दिख रही है। चारों प्लेट समझ में आ गई आपको, ठीक है। अब एक प्लेट फ्रंट पर भी लगी होगी, ठीक है, एक प्लेट फ्रंट पर भी होगी। तो अगर हम डोर्सल प्लेट की बात करते हैं तो उसको बोलते हैं वर्टेक्स। अगर हम वेंट्रल की बात करते हैं क्लाइपियस, लेटरल की बात करते हैं जीना, और फ्रंट पर जो होगी फ्रॉन्स, फ्रंट पर फ्रॉन्स। तो आपको याद रहेगी भाई वर्टेक्स ऊपर होती है डोर्सल साइड पर, वेंट्रल साइड पर कौन सी होती है, क्लाइपियस। तो ऊपर तो होगी डोर्सल साइड, ठीक है। क्वेश्चन यहां आएगा, नीचे क्या होगी, वेंट्रल साइड, लेटरल साइड में क्या, जेना, फ्रंट पर फ्रॉन्स। अब क्वेश्चन ये नहीं बनेगा, अब क्वेश्चन बनने की जो प्रोबेबिलिटी होती है कि माउथ पार्ट किस प्लेट से अटैच होते हैं, तो अगर माउथ पार्ट की बात की जाए बेटा तो आपको ध्यान रखना है क्लाइपियस। अब आपको इस डायग्राम से याद रहेगा कि नीचे क्लाइपियस थी जिससे माउथ पार्ट अटैच थे, ठीक है। तो अब हम यहां अटैच करने वाले हैं mouth part, mouth part of cockroach. बहुत सारी ट्रिक्स इसमें इंक्लूड हैं जो आपको परमानेंट मेमोराइज कराएंगी, ठीक है। तो आप क्या याद रखना है कि किस प्लेट से माउथ पार्ट अटैच होते हैं, क्लाइपियस से अटैच होते हैं, ठीक है, अटैच विद attach with clypeus. अब बात आती है कि माउथ पार्ट किस टाइप के होते हैं, biting and chewing, again NCERT की लाइन, ठीक है। टाइप्स ऑफ माउथ पार्ट पूछेगा तो बाइटिंग एंड च्यूइंग, खाने और चबाने वाले माउथ पार्ट होते हैं, अगेन एनसीईआरटी की लाइन। किस प्लेट से अटैच होते हैं? क्लाइपियस से अटैच होते हैं। तो एक बात तो क्लियर हो गई भाई, ये भी समझ में आ गया प्लेट की पोजीशन क्या है, वही वर्टेक्स, जीना, क्लाइपियस, फ्रंट पर फ्रॉन्स। क्लाइपियस से माउथ पार्ट अटैच हैं, वो किस टाइप के हैं? बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के हैं। अगर हम माउथ पार्ट की बात करते हैं, अगेन माउथ पार्ट की बात करते हैं, तो माउथ पार्ट पर भी आ जाते हैं यहां पर हम। अगर हम माउथ पार्ट की बात करते हैं बेटा, समझो नंबर वन यहां पर क्या होगा, ठीक है, नंबर वन हम यहां पढ़ने वाले हैं, ठीक है, लैब्रम। नंबर टू हम पढ़ने वाले हैं लेवियम, और नंबर थ्री हम पढ़ने वाले हैं यहां पर हाइपोफैरिंक्स, हाइपो। नंबर फोर हम पढ़ने वाले हैं यहां पर आप, ठीक है, मैक्सिला, और नंबर फाइव जो होते हैं मैंडिबल। ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी में विद डायग्राम दे रखे हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन कैसे कैसे बनेंगे, क्वेश्चन आएगा जो लैब्रम और लेबियम पर बड़ा कॉमन क्वेश्चन है भाई, ये लिप्स होते हैं। अब क्वेश्चन आएगा इसमें अपर लिप कौन सा है, लोअर कौन सा है, ये कॉमन क्वेश्चन है, बच्चे गलत करते हैं क्योंकि एग्जाम हॉल में प्रेशर में भूल जाते हैं भाई, labrum labium, labrum labium, upper कौन सा है, लोअर कौन सा है, बोथ आर लिप, ठीक है। तो अब ध्यान रखना, लेबियम, लेबिल, लेबिल अंदर, भाई, भाई लेबलिंग कहां होती है? अंदर, मान के चलो लेबलिंग अंदर होती है, बकवास है बट आपको याद रहेगा हंड्रेड परसेंट। यही कुछ ट्रिक्स हैं जो टीचर अगर बताता है तो याद रहेगा, और आप खुद बनाओगे तो भूल जाओगे, पक्की बात है। तो ध्यान रखना लेबलिंग हमेशा इनसाइड होती है, तो ऐसा लिप जिसमें लेबिल, लेबलिंग टर्म आता है तो labium, labium always lower lip होता है बेटा, ठीक है। तो लैब्रम की अगर बात करते हैं और लेबियम की बात करते हैं, एकदम क्लियर होगा। क्वेश्चन आता है, हल्के में मत ले लेना उसको, अगर हम इंपॉर्टेंट लिख रहे हैं तो मतलब आएगा क्वेश्चन। हाइपोफेरिंक्स आप जानते हो टंग होती है, तो इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं। अब क्वेश्चन आता है मैक्सिला और मैंडिबल। तो मैंडिबल की अगर बात करते हैं तो मैंडिबल क्या होते हैं बेटा? लोअर जॉ है, लोअर जॉ, इस पे क्या होते हैं? With chitinous teeth.
इस पर काइटिन के टीथ बने हुए होते हैं। अब बात आती है मैक्सिला। अब समझना मेरी बात, अब यहां दो क्वेश्चन बनते हैं। मैक्सिला में पल्प होते हैं, ठीक है। तो अगर मैक्सिला की बात करते हैं तो इसमें क्या होते हैं, मैक्सिलरी पल्प प्रेजेंट होते हैं, सेंसरी मैक्सिलरी पल्प प्रेजेंट होते हैं, सेंसरी पल्प आर प्रेजेंट। अगर हम मैक्सिला की बात करते हैं तो मैक्सिला में सेंसरी पल्प प्रेजेंट होते हैं बेटा, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लेब्रम और लेबियम की बात करते हैं तो क्वेश्चन आता है इनमें सेकेंडरी मैक्सिला किसे बोलते हैं, तो लेबियम को हम क्या बोलते हैं, सेकंड मैक्सिला। क्यों बोलते हैं लेबियम को सेकंड मैक्सिला? क्योंकि इस पर भी पल्प प्रेजेंट होते हैं, सेंसरी पल्प यहां पर भी प्रेजेंट होते हैं, sensory pulp also present on labium. ये क्वेश्चन ध्यान रखना है, सारे वो पॉइंट्स हैं जहां से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो अपर लोअर लिप, ठीक है, पल्प कहां कहां होते हैं, मैक्सिला में भी पल्प होते हैं बेटा, ठीक है, और लेबियम में भी पल्प होते हैं, बोथ आर सेंसरी, ठीक है, सेंसेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मैंडिबल लोअर जो है जिसमें काइटिन के टीथ होते हैं, हाइपोफैरिंक्स टंग है, it is also sensory part, और लेब्रम अपर लिप है। सारे क्वेश्चन आपको एकदम क्लियर होंगे, यहां से क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी होती है। डायग्रामेटिकली अगर मैं इसके माउथ पार्ट को रिप्रेजेंट करता हूं तो आप समझ पा रहे होगे कि यहां पर क्या है, मैंडिबल काइटिन से मिलकर बने हुए पेयर में होते हैं, लैब्रम अपर वाला हो गया, लेबियम लोअर लिप है, इसमें क्या लगे हुए हैं, पल्प, तो यहां पर सेंसरी पल्प प्रेजेंट है बेटा, ठीक है। मैक्सिलरी पल्प भी प्रेजेंट आपको दिख रहे होंगे, तो ध्यान रखना लेबियम में भी पल्प होते हैं और मैक्सिला में भी पल्प होते हैं, बोथ आर सेंसरी। भाई टंग भी सेंसरी होती है, लेबियम भी सेंसरी होता है, लिप्स तो सेंसरी होते हैं sensory, but mandible chitinous teeth होते हैं जो बाइटिंग एंड च्यूइंग में हेल्प करते हैं। आप समझ पा रहे होगे मेरी बात। तो माउथ पार्ट समझ में आ रहे हैं। ये हेड का कंप्लीट हेड का डायग्राम है, ठीक है। इसमें आप ये भूल जाओगे तो इसको आपको चार पांच बार ड्रॉ करना पड़ेगा, तभी एग्जाम में आप परफॉर्म कर पाओगे इसको अच्छे से, ठीक है। तो मैक्सिला, लेबियम, लैब्रम, मैंडिबल कहां पर लगे हुए हैं, इनकी पोजीशन पता होनी चाहिए। यहां पर सिंपल आईज है, ऑसिलस और कंपाउंड आईज है यहां पर, जो विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। सिंपल आईज, ऑसिलस, वेस्टिजियल होती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है पूरा का पूरा। अब हेड हमारा चल रहा था, हेड में हमने कवरिंग समझ ली, हेड में हमने माउथ पार्ट समझ ली जहां से क्वेश्चन आते हैं। अब हेड में और क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, देखो हेड पर नंबर वन पोजीशन पर नंबर टू क्वेश्चन बनेगा, बी पोजीशन। हेड की पोजीशन क्या होती है बॉडी एक्सिस से, इसको बोलते हैं हाइपोग्नेथा।
हाइपोग्नेथस। हाइपो माने होता है नीचे और नेथा माने होता है जॉ। अगर COCKROACH का हम बॉडी एक्सिस देखते हैं तो ये बॉडी एक्सिस हो गया, इस बॉडी एक्सिस पर स्मॉल नेक होती है फ्लेक्सिबल, ये उसका हेड होता है और माउथ पार्ट कहां होता है नीचे, नेथा कहां होता है नीचे। तो बॉडी एक्सिस से इसका हेड 90 डिग्री पर होता है, इसलिए इसको हाइपो नीचे नेथा पोजीशन बोलते हैं, इसके हेड की पोजीशन हाइपोग्नेथस पोजीशन, ये ध्यान रखना है आपको। नंबर सी, भाई हेड पर और क्या होता है, एंटीने। एनसीईआरटी की लाइन है एंटीने के, इसमें सेगमेंटेड होते हैं, वन पेयर होते हैं, सेगमेंटेड हैं बेटा, वन पेयर है, contain sensory receptor which help in monitoring the environment. यानी एंटीने के ऊपर सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है, लाइक थर्मो रिसेप्टर, टैंगो रिसेप्टर, जो एनवायरनमेंट को मॉनिटर करने में, आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करते हैं। वन पेयर होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं। ऐसे ही आप एक चीज और याद रख सकते हो यहां पर, आईज। अगला पार्ट क्या रखना है हेड में, आईज। अगर मैं आईज की बात करता हूं हेड के अंदर, तो आईज कितने टाइप के होते हो सकते हैं यहां पर, टू टाइप के, ठीक है, एक सिंपल आईज, सिंपल आईज और कंपाउंड आईज। अगर हम सिंपल आईज की बात करते हैं तो अभी बताया था मैंने, ठीक है, क्या था, ऑसिलस, एक तरीके से वेस्टिजियल होते हैं, ठीक है। But compound eyes it is responsible for vision, compound eyes vision के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये चीज ऐड कर देते हैं, कंपाउंड आईज। अगर हम कंपाउंड आईज की बात करते हैं बेटा तो it is responsible for vision, ठीक है, और नाम ही है कंपाउंड, कंपाउंड का मतलब कई यूनिट के मिलने से बनते हैं, तो इनकी यूनिट क्या होगी बेटा, यूनिट, यूनिट आप बोलोगे ओमेटीडिया। कितने ओमेटीडिया होते हैं ईच आईज, आप ये भी याद रखना है आपको, 2000 ओमेटीडिया इन ईच।
आई, यानी हर आई में 2000 ओमेटीडिया प्रेजेंट होते हैं। तो बेसिक समझ में आया कंपाउंड आईज। कंपाउंड का मतलब है जो कई छोटे छोटे यूनिटों के मिलने से बनती है वो कंपाउंड है, ठीक है, इसलिए कंपाउंड आईज बोलते हैं। अगर डायग्रामेटिकली देखोगे कंपाउंड आईज के डायग्राम, तो इसमें इस तरीके से 1 2 3 4 5 6 ऐसे 2000 ओमेटीडिया होते हैं। यानी जब आप इसके सामने आओगे तो ये आपकी इमेज को कितने पार्ट में डिवाइड कर देगा, 2000 पार्ट में डिवाइड करेगा। अपनी आंखों से आपको 2000 भागों में तोड़ देगा बेटा। फिर ये सारी 2000 इमेज इसके ब्रेन में जाएंगी, वो उनको जोड़ेगा और एक इमेज बनाएगा। तभी तो ऐसे विजन को हम मोज़ेक बोलते हैं। मोज़ेक जो छोटे-छोटे कई इमेज के मिलने से बनता है, मोज़ेक। आप समझ रहे हो ना मेरी बात, ठीक है। तो अब यहां यूनिट समझ में आई होगी बेटा, क्या है, ओमेटीडिया। अब सेकंड आता है यहां जो विजन होगा और इमेज कैसी होगी, दो क्वेश्चन बनते हैं। विजन, विजन कैसा होता है इसका, मोज़ेक। मोज़ेक, मोज़ेक का मतलब ही होता है जो छोटी छोटी इमेज के मिलने से बनता है। और इमेज कैसी होगी यहां पर भाई, इमेज होगी यहां पर एपोजिशन, बहुत इंपॉर्टेंट है एपोजिशन, क्योंकि नॉक्टर्नल है। नॉक्टर्नल एनिमल ध्यान रखना है आपको, सुपर इंपोज इमेज बनाते हैं, super impose overlapping, super impose overlapping. पर ये नॉक्टर्नल होते हुए भी इसकी इमेजिंग जो होती है वो एपोजिशन होती है, क्लियर, नन ओवरलैपिंग। ये खास बात है इसके अंदर, इसलिए क्वेश्चन आता है नन ओवरलैपिंग, नन ओवरलैपिंग। तो नन ओवरलैपिंग इमेज बनती है, मोज़ेक होती है, ओमेटीडिया इसके अंदर 2000 होते हैं और 2000 ओमेटीडिया से मिलकर बनने वाली आइज को हम कंपाउंड आइज बोलते हैं। आप समझ गए होंगे, कंपाउंड जो कई के मिलने से बन रही है, और वन पेयर होते हैं ये, ठीक है, वन पेयर। यहां तो क्लियर है एकदम। और जो 2000 इमेज के मिलने से एक इमेज बनती है, ऐसी इमेज को मोज़ेक, यानी कई के मिलने से मिलकर बनने वाली इमेज। तो यहां तक भी क्लियर होगा। तो हेड वाले पार्ट के अंदर हमने एंटीना करा दिया, ठीक है, हेड वाले पार्ट के अंदर हमने आईज करा दी, बोथ आर सेंसरी, भाई उसकी कवरिंग करा दी हमने उसकी, ठीक है, उसके माउथ पार्ट क्लियर करा दिया, उसका पोजीशन करा दी। अब हम बा-, आगे बढ़ते हैं थोरैक्स। सेकंड पार्ट क्या है, थोरैक्स। तो थोरैक्स में कितने सेगमेंट होते हैं हम पहले ही बता चुके हैं, इसमें 3 सेगमेंट होते हैं दोनों ही स्टेजेस में, 3 सेगमेंट्स। तो हेड में बेटा 3 सेगमेंट होते हैं, तो इन 3 सेगमेंट को, अच्छा एक थोड़ी जगह चाहिए, ठीक है, हम शॉर्ट में लिखते हैं यहां पर 3 सेगमेंट। हम बता चुके हैं 3 सेगमेंट आपको पहले से ही। अब हम थोरैक्स को बहुत ट्रिकली समझाने वाले हैं आपको, बहुत अच्छी ट्रिकली समझना।
ओके हो जाएगा, ठीक है। मान लो ये थोरैक्स है, ठीक है, थ्री सेगमेंट को हम डिजाइन कर देते हैं इसके अंदर, वन वन टू और थ्री। तो थोरैक्स में कितने सेगमेंट हो गए? थ्री सेगमेंट है आपके सामने, ठीक है। एक को बोलेंगे प्रोथोरैक्स, प्रोथोरैक्स, एक को बोलेंगे मीजोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स, एक को बोलेंगे मेटाथोरैक्स, मेटाथोरैक्स। तो प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स और मेटाथोरैक्स थ्री सेगमेंट में डिवाइड होती है इसकी थोरैक्स। अब जो प्रोथोरैक्स होती है उसको कवर करने के लिए काइटिन की प्लेट होती है, इसको प्रोनोटम बोलते हैं। ये क्वेश्चन बनता है, बहुत बढ़िया, अभी तक नहीं आया पर आएगा, ठीक है। कवरिंग ऑफ प्रोथोरैक्स या प्रो, प्रोनोटम किसकी कवरिंग होती है, ठीक है, तो इसकी कवरिंग जो होती है, कवरिंग, तो प्रोथोरैक्स की कवरिंग को हम क्या बोलते हैं? प्रोनोटम। ये क्वेश्चन आएगा, अभी तक आया नहीं है। प्रो, हम्म, अभी हम डायग्राम में दिखाने वाले हैं इसको बहुत अच्छी तरीके से। तो एक बात तो क्लियर होगी, प्रोथोरैक्स की कवरिंग को हम क्या बोलते हैं? प्रोनोटम बोलते हैं। तो यहां तक की बात तो एकदम क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये बात जो चल रही थी प्रोथोरैक्स की चल रही थी, ये बात चल रही थी प्रोथोरैक्स की चल रही थी, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो प्रोथोरैक्स की कवरिंग को हम प्रोनोटम बोलते हैं, ठीक है। इधर हम समझाएंगे आपको थोरैक्स में क्या-क्या चीजें होती हैं। तो एक तरफ तो हम लेके चलने वाले हैं थोरैक्स के अंदर विंग्स, इधर समझाएंगे हम आपको लेग्स, एकदम कंपाइल करेंगे, ठीक है, दोनों को एकदम आपको याद हो जाएंगे। अगर हम विंग्स की बात करते हैं तो विंग्स कितने होते हैं COCKROACH में? टू पेयर, टू पेयर्स। अगर हम लेग की बात करते हैं कितने होते हैं COCKROACH के अंदर? आप बोलोगे थ्री पेयर्स। विंग्स किस किस सेगमेंट में होते हैं डायग्राम में हम दिखाएंगे तो आपको परमानेंट याद हो जाएगा। मीजोथोरैक्स में भी विंग्स होते हैं जो बहुत थिक होते हैं बेटा, डार्क होते हैं, काइटिनियस होते हैं, ये आपको याद रहेगा। क्वेश्चन एक बार आया हुआ है कि कौन से विंग्स किसको कवर करते हैं, ठीक है। तो मीजोथोरैक्स के विंग्स मेटाथोरैक्स के विंग्स को कवर करते हैं, जबकि हम मेटाथोरैक्स के विंग की बात करते हैं बहुत थिन होते हैं, मेम्ब्रेनस होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं, it is responsible for flight, उड़ने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। तो wings only present in mesothorax one pair और मेटाथोरैक्स वन पेयर, प्रोथोरैक्स में विंग्स नहीं होते। ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। वो कौन सा सेगमेंट है जिसमें विंग्स नहीं होते? ऑलवेज प्रोथोरैक्स, ध्यान रखना है, प्रो में विंग्स नहीं होते, मेटा में होते हैं, ठीक है, और मीजो में होते हैं और मेटा में होते हैं, प्रो में विंग्स नहीं होते। वही कितने हो गए? Two pair, one pair in meso and one pair in meta. पर हम एक साइड ही बना रहे हैं क्योंकि उस साइड हम लेग को रिप्रेजेंट कर देंगे, इतना तो आप अंडरस्टूड हो गए ही, ठीक है। तो अगर हम आपसे पूछें कि फोर विंग्स, नंबर विंग्स कौन से होंगे? नंबर वन, नंबर वन होंगे फोर विंग। फोर विंग्स की अगर बात करते हैं तो फोर विंग्स को और क्या बोलते हैं, यह भी क्वेश्चन आता है, इलाट्रा या टेगमिना बोल सकते हो, टेगमिना, क्योंकि टेगमिना टर्म एनसीईआरटी ने यूज किया है, पर इसका एक नाम और होता है इलाट्रा। इलाट्रा पुराने क्वेश्चन देखोगे तो इलाट्रा पे भी मिलेंगे और टेगमिना पर तो एनसीईआरटी ने ही छाप रखा है, ठीक है। तो फोर विंग्स, तो मैं बात कर रहा हूं इलाट्रा या टेगमिना, इनको क्या बोलते हैं? फोर विंग्स। तो ये जो आपको दिख रहे हैं फोर विंग्स, तो किस सेगमेंट में देखने को मिलते हैं फोर विंग्स? आप बोलोगे मीजोथोरैक्स में देखने को मिलते हैं। फोर विंग्स की अगर बात आती है तो कैसे होते हैं? आप बोलोगे थिक होते हैं, काइटिनियस होते हैं, आप बोलोगे ठीक है डार्क होते हैं, आप बोलोगे किस क्या काम करते हैं? For protection, for protection of hind wings, hind wings, hind wing को प्रोटेक्ट करते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं भाई नंबर सेकंड पेयर कौन होगा? आप बोलोगे फोर विंग्स के बाद हाइंड विंग्स, हाइंड विंग्स। अगर मैं हाइंड विंग्स की बात करता हूं तो जो ग्रीन कलर के दिख रहे हैं ये हाइंड विंग्स हैं, और हाइंड विंग की बात करते हैं तो कैसे होते हैं बेटा? ये थिन होते हैं, ठीक है, ये मेम्ब्रेनस होते हैं, ठीक है, ये ट्रांसपेरेंट होते हैं। किसके लिए होते हैं? फॉर फ्लाइट। यही वो विंग्स हैं जो उड़ने में मदद करते हैं, तभी तो इन विंग्स का प्रोटेक्शन करते हैं फोर विंग्स, जो किसमें होते हैं? या क्वेश्चन आएगा protecting wings present in mesothorax. ये डायग्राम मुझे पता है आपके ब्रेन में छपेगा और एग्जाम हॉल में यही डायग्राम आपको क्वेश्चन सही कराएगा, क्योंकि पढ़ना और ऐसा पढ़ना कि कभी भूलो ही ना, आप समझ रहे हो, अलग-अलग बातें होती हैं। तो हमारी, मैंने हम, हमारी इस सीरीज की उम्मीद यही है बेटा कि आपके ब्रेन में छाप दें हर चीज, एकदम परमानेंटली सेट कर दें, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम हॉल में नेगेटिव होने से रोके, क्योंकि सिलेक्शन रुकने का मेन कारण नेगेटिव मार्किंग है। तो बस वही आपको ध्यान रखना है कि किस पर क्वेश्चन आता है, कैसे आता है, कैसे आपको मेमोराइज रखना है। अब बात आती है लेग, तो लेग में कैसे कितने होते हैं? थ्री पेयर, यानी one pair present in each segment, लिखने की जरूरत नहीं है, अंडरस्टूड है, ठीक है। तो एक को हम रिप्रेजेंट कर देते हैं, उससे आप सब समझ पाओगे। अब लेग के सेगमेंट की बात करते हैं तो सबसे पहला सेगमेंट लेग का ये S A S A. Second segment की अगर हम बात करते हैं तो ये सेकंड सेगमेंट हो गया। थर्ड सेगमेंट की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो ये दिखा दो, थर्ड सेगमेंट हो गया एस ए एस ए। और अगर हम फोर्थ सेगमेंट की बात करते हैं तो फोर्थ सेगमेंट इसका ये हुआ। फिर इसके बाद जो सेगमेंट होते हैं वो छोटे-छोटे सेगमेंट होते हैं, ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव, और इस फिफ्थ सेगमेंट पर लगा होता है एक कुशन लाइक स्ट्रक्चर एरोलियम, ठीक है, जो अटैचमेंट चलने में हेल्प करता है। तो अब के सेगमेंट की अगर बात की जाए तो डिवाइड कर दो भाई, सबसे पहला सेगमेंट क्या है यहां पर, ठीक है, कॉक्सा। दूसरा सेगमेंट क्या है, ट्रोकेंटर। थर्ड सेगमेंट क्या है यहां पर, फीमर। नेक्स्ट सेगमेंट क्या है यहां पर, टीबिया। और नेक्स्ट जो फाइव सेगमेंट दिख रहे हैं आपको, इनको क्या बोलते हैं, टार्सस। फाइव सेगमेंट होते हैं, फाइव सेगमेंट। अब क्वेश्चन क्या क्या बन सकता है? क्वेश्चन एक तो बनेगा भाई इसमें से स्मॉलेस्ट कौन सा होता है, लार्जेस्ट, लॉन्गेस्ट कौन सा होता है। सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा होगा, ट्रोकेंटर। लॉन्गेस्ट कौन सा होगा, टीबिया। एक क्वेश्चन तो ये आ गए। एक सीक्वेंस में क्वेश्चन आता है, सीक्वेंस में अरेंज करने को होगा, पहले कॉक्स आएगा, फिर ट्रोकेंटर, फिर फीमर, फिर टीबिया, फिर टार्सस। कैसे याद रखोगे भाई? अपने सेगमेंट तो ध्यान है भाई, अपनी जो पेल्विक बोन होती है, पेल्विक बोन, तो हाफ ऑफ पेल्विक क्या बोलते हैं, कॉक्सा या कॉक्सल। भाई अपनी आधी पेल्विक बोन को कॉक्सल बोलते हैं, तो यहां भी कॉक्सा आ गया। क्लियर है बिल्कुल। हाँ, अपने यहां ट्रोकेंटर नहीं होता, उसको भूल जाओ। फिर ट्रोकेंटर, फिर अपनी कौन सी होती है आगे भाई, थाई बोन, भाई फीमर, तो इसमें भी फीमर आ गई। फिर आगे कौन सी होती है आगे वाली, टीबिया, तो यहां भी टीबिया आ गई। फिर अपने एंकल में टार्सल होते हैं, ठीक है, यहां पर टार्सस है, और ये अपने यहां सेवन टार्सल होते हैं, तो यहां पर फाइव टार्सस हैं। हो गया ना याद, अपने से ही कंपाइल कर दोगे याद, सीक्वेंस पे क्वेश्चन आएगा, नहीं भूलोगे। स्मॉलेस्ट लॉन्गेस्ट आपको याद रहेगा, ठीक है। तो यहां पर फाइव सेगमेंट होते हैं जिनमें ये क्लॉ बने हुए हैं, जिसके अंदर एरोलियम होता है, एरोलियम जो कह सकते हो कि ग्रिप बनाने में हेल्प करता है। इसके अलावा इनके हर जॉइंट पर, यहां जॉइंट पर प्लांटुले भी होते हैं जो स्मूथ सरफेस पर रनिंग कर समय ग्रिप बनाने में हेल्प करते हैं, पर उतना नहीं जाएंगे, बस एरोलियम जो मेन मेन बात आपको ध्यान रखनी है। तो इस ये लेग हो गया हमारा, लेग हर सेगमेंट में वन पेयर होते हैं, सेम स्ट्रक्चर होता है। तो लेग क्लियर है हमारा, विंग्स क्लियर है हमारे थोरैक्स के अंदर, ठीक है। अब हम बात करते हैं एब्डोमेन। तो थोरैक्स में इतना ही है, कंप्लीट हो जाता है यहां पर थोरैक्स। अब बात करते हैं एब्डोमेन, और एब्डोमेन की बात करते हैं तो एब्डोमेन में दो चीजें आती हैं बेटा, एक तो एनल स्टाइल, एनल सरसे, और एक गोनापोफाइसिस, या कह सकते हो जेनिटल चैम्बर या पाउच। तो हम दोनों को एक्सप्लेन करने वाले हैं बहुत सुपर तरीके से। तो एब्डोमेन, तो एब्डोमेन में सेगमेंट कितने होते हैं आप जानते हो, यहां पर टेन, सेगमेंट्स होते हैं, 10 सेगमेंट्स। अब इन 10 सेगमेंट को हम मेल और फीमेल में डिवाइड करने वाले हैं, समझना। 1 सेगमेंट, 2 सेगमेंट, बस तो ही दिखाते हैं यहाँ इस तरीके से करके। ये इसको मान लो 8, इसको मान लो 9, तो इसको हो गया 10, ठीक है, ठीक है। ये आप दिखा दो, इसको मेल दिखा देते हैं यहाँ पर, मेल। तो एक और बना देते हैं फीमेल का भी, 1 सेगमेंट, 2 सेगमेंट और ये हो गया, ठीक है। ये किसका दिखा देते हैं, फीमेल, वही 8 9 10। अब समझना, एब्डोमेन में 10 सेगमेंट देखने को मिलते हैं, तो यहां पर सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म दिखती है, ठीक है। अभी समझाता हूं मैं। अच्छा, इसके बेस पर इसको समझाने से पहले मैं आपको डायग्राम पर आ रहा हूं, जो छूट रहा था हमारा। देखो एनसीईआरटी का डायग्राम है, इस पर क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो पहले समझना है, ये तो आपको एंटीने दिख ही रहे हैं, 1 पेयर होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं, बता चुके हैं, ठीक है। कंपाउंड आइज में बता चुका हूं, आपको क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब क्वेश्चन आएगा प्रोनोटम, प्रोनोटम किसकी कवरिंग है? इट इज अ प्रोनोटम, जो पूरा प्रोनोटम है। ऑप्शन में होगा हेड, ऑप्शन में होगा थोरैक्स, ऑप्शन में होगा एब्डोमिन, ऑप्शन में ऐसे भी हो सकता है प्रोथोरैक्स, मेसोथोरैक्स या मेटाथोरैक्स। तो अक्सर कर बच्चे हेड की कवरिंग लगा देते हैं क्योंकि लगता है यार ये हेड की कवरिंग है, ठीक है, पर it is a covering of prothorax, क्योंकि देखो मीजोथोरैक्स तो आपकी ये रही, मेटाथोरैक्स की अगर बात करते हैं तो ये रही, तो ये मीजो मेटा तो ये कौन सी होगी, प्रोथोरैक्स। तो प्रोथोरैक्स की कवरिंग को हम क्या बोलते हैं, प्रोनोटम। क्लियर है बिल्कुल कवरिंग। तो यहां तक समझ में आ गया आपको, ये क्वेश्चन एक मिलेगा। अगला क्वेश्चन मिलेगा कि भाई प्रो, भाई प्रोनोटम के नीचे प्रोथोरैक्स है, ठीक है, फिर मीजोथोरैक्स है, फिर मेटाथोरैक्स है। समझना मेरी बात, प्रोथोरैक्स से विंग्स नहीं अटैच होते, तो फोर विंग्स का जो अटैचमेंट है वो किससे है, मीजोथोरैक्स है। यहां पर अटैचमेंट दिखा नहीं रखा है इन्होंने, ठीक है, मीजोथोरैक्स से अटैचमेंट है। तो अब जो फोर विंग्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं, इनको क्या बोलते हैं फोर विंग्स को बेटा, इनको बोलते हैं tegmina, it is a four wings. तो एक क्वेश्चन तो आएगा टेगमिना अटैच विद प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स और मेटाथोरैक्स, ठीक है। तो बच्चे डायग्राम पर चले जाते हैं, पर किससे अटैच होते हैं, आप बोलोगे वन पेयर होते हैं टेगमिना, ठीक है, फोर विंग्स को ही बोलते हैं जो मीजोथोरैक्स से अटैच होते हैं। एकदम क्लियर है बिल्कुल। प्रोथोरैक्स में विंग्स नहीं होते, हाइंड विंग्स आप समझ ही रहे हो। प्रो फोर विंग्स डार्क होते हैं बेटा, काइटिनियस होते हैं, प्रोटेक्शन के लिए होते हैं। हाइंड विंग्स मेम्ब्रेनस होते हैं फॉर फ्लाइट। एब्डोमिन आप समझ रहे हो, यहां से तक पूरी एब्डोमिन है।
अब मैं आपसे पूछूं कि ये डायग्राम आपको छाप देंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है और मैं कहूंगा कि मैक्सिमम बच्चे गलत करके आएंगे, ठीक है। ये डायग्राम आपको देंगे एग्जाम में, अब पूछेंगे आपसे, कुछ पॉइंट्स दे देंगे, कुछ मेल के पॉइंट होंगे, कुछ फीमेल के होंगे, या फीमेल के होंगे उनमें एक आध मेल का भी होगा, या मेल के होंगे एक आध फीमेल का होगा, इस तरीके से पॉइंट्स होंगे। अब पूछेगा इस डायग्राम से रिलेटेड राइट और इन करेक्ट और इनकरेक्ट को आइडेंटिफाई करो। तो सबसे पहले तो आपको डायग्राम आइडेंटिफाई करना आना चाहिए ना। ये जो एनसीईआरटी ने डायग्राम दे रखा है, क्योंकि डायग्राम यही आएगा, वो मेल COCKROACH का या फीमेल COCKROACH का है। और आपने बच्चे जानते हैं तो समझा पाएंगे कि इस डायग्राम से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो ये मेल है या फीमेल, किसके बेस पर आइडेंटिफाई करोगे इस डायग्राम को। तो एक्चुअल में ये डायग्राम बेटा फीमेल का है, मेल का डायग्राम नहीं है। आपका सर गोनेड्स तो दिख ही नहीं रहे, किसके बेस पर आप बोलोगे ये किसके बेस पर आप आइडेंटिफाई करोगे? आप आइडेंटिफाई करोगे एनल सर से। यहां पर एनल सर से तो है पर एनल स्टाइल नहीं है, ठीक है। एनल सरसे प्रेजेंट होते हैं मेल एंड फीमेल बोथ पर। फिर आप सर किसके बेस पर बोल सकते हो दोनों में है तो ये फीमेल क्यों है? क्योंकि यहां पर एनल स्टाइल नहीं है बेटा। एनल स्टाइल अगर यहां पर होते तो ये मेल COCKROACH होता, ठीक है। हम दिखा भी सकते हैं आपको मेल COCKROACH का डायग्राम और अच्छे से आपको परमानेंट मेमोराइज हो जाएगा। देखो अगर मेल COCKROACH देखोगे तो एनल सरसे के साथ साथ एनल स्टाइल भी लगे होते हैं। अगर एनल स्टाइल लगे हैं तो मेल COCKROACH और, और एनल सरसे लगे हैं तो फीमेल COCKROACH, क्योंकि एनल सरसे मेल और फीमेल दोनों में होते हैं, पर मेल में एडिशनल क्या होते हैं? एनल स्टाइल, जो सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म को रिप्रेजेंट करते हैं। तो समझ में आ गया होगा। तो ये डायग्राम किसका है? ये आप बोलोगे फीमेल COCKROACH का डायग्राम है, क्योंकि एनल स्टाइल नहीं लगे। इसी को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं कहां पर, एब्डोमेन में। तो समझ पा रहे होगे बेटा, ठीक है। हम कोशिश कर रहे हैं एक एक पॉइंट इंक्लूड करें और उस लेवल का आपके ब्रेन में सेट करें कि ये क्वेश्चन ना छूटे आपसे, ठीक है। आपकी उम्मीद और बढ़ जाए कि हाँ यार अब तो सिलेक्शन होके ही रहेगा, अच्छे मेडिकल कॉलेज में एंटर करके ही मानेंगे और हम करा के मानेंगे। बस खुद पॉजिटिव रहो, ठीक है, और उम्मीद जाने मत देना, ठीक है। सीधी सी बात आती है एब्डोमिन, एब्डोमिन की बात आती है बेटा तो टेन सेगमेंट होते हैं, मेल और फीमेल को हमने डिस्टिंग्विश किया है यहां पर, ठीक है। तो हम बात करते हैं नंबर वन एनल सरसे टेंथ सेगमेंट, ये टेंथ सेगमेंट पर लगे हुए होते हैं, ये ऑलरेडी सेगमेंटेड होते हैं, सेगमेंटेड टेंथ सेगमेंट पर लगे हुए हैं, ऑलरेडी सेगमेंटेड हैं, फिफ्टीन सेगमेंट से मिलकर के बने होते हैं। ये मेल में भी होते हैं बेटा और ये फीमेल में भी होते हैं। तो ये सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होते। तो कौन होते हैं सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म, यानी मेल और फीमेल को डिस्टिंग्विश करने के लिए? ऐसे भी क्वेश्चन बनता है, बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन बन सकते हैं एनसीईआरटी से। तो अब सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म के लिए जो स्ट्रक्चर है वो नाइन्थ सेगमेंट पर प्रेजेंट होता है। ये ऐसे ऐसे, ये ऐसे और ऐसे, ठीक है। तो बेटा ये है एनल स्टाइल। स्टाइल यहां पर स्टाइल कौन दे रहा है बेटा? स्टाइल मेल, मेल स्टाइल में है, मतलब इसके पास एनल स्टाइल है और ये एनल स्टाइल कॉपुलेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। Only present in male, it is responsible for sexual dimorphism, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे क्वेश्चन इन दो पर बनते हैं। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं बेटा, तो ये जो स्ट्रक्चर है ये क्या है बेटा? एनल, इधर लिख देते हैं इसको एनल सर से, और ये जो स्ट्रक्चर दिखा रखा है यहां पर ये क्या है? एनल स्टाइल। इनको कंपाइल भी कर देते हैं, जैसे क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी रहती है। अगर हम एनल स्टाइल की बात करते हैं, समझना, तो आप बोलोगे anal style one pair, one pair, ठीक है, सेगमेंटेड या अनसेगमेंटेड? अनसेगमेंटेड, अनसेगमेंटेड। किस सेगमेंट पर होते हैं? Present only in male cockroach, male cockroach किस, किस सेगमेंट पर होते हैं? प्रेजेंट ऑन नाइन्थ, ये क्वेश्चन आते हैं सारे, नाइन्थ सेगमेंट, जो नाइन्थ सेगमेंट पर प्रेजेंट होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और फंक्शन क्या है भाई? कॉपुलेशन, कॉपुलेशन के टाइम पर फीमेल वॉल्वा को ओपन करने में हेल्प करते हैं, during copulation, help in copulation, help in copulation. तो कॉपुलेशन में ये क्या करने वाले हैं? हेल्प करने वाले हैं। तो एकदम क्लियर हुआ होगा बेटा। अब बात करते हैं एनल सर से, इसकी बात करते हैं तो present again one pair, one pair, segmented या अनसेगमेंटेड? सेगमेंटेड होते हैं, स्पेशली 15 सेगमेंट से मिलकर बने होते हैं, 15 सेगमेंटेड होते हैं, 15 सेगमेंट से मिलकर के बने होते हैं, ठीक है। कहां मेल में होते हैं, female? Present in both sex, present in both male and female, ठीक है। किस सेगमेंट पर प्रेजेंट होते हैं? Present on tenth segment, tenth segment, ठीक है। भाई क्या करते हैं? सेंसरी नेचर के होते हैं, सेंसरी, सेंसरी नेचर, एक एक बात क्लियर हो रही होगी बेटा। मेल और फीमेल में एकदम डिस्टिंग्विश करने के लिए, यानी सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होते हैं? स्टाइल, ये ध्यान रखना है आपको। तो समझ में आ गया होगा। अगला पॉइंट आपको ध्यान रखना है इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात और है जो हर बच्चा कंफ्यूज होता है, ठीक है, हर बच्चा कंफ्यूज होता है किसके लिए? उसके जेनिटल पाउच से। बहुत सारे क्वेश्चन बनते भी हैं, एक पूरा एनसीईआरटी में पूरा पैरा ही है इसका, उस पैरा को मैं फ्लो डायग्राम में कन्वर्ट कर रहा हूं, ठीक है। जेनिटल पाउच या चैम्बर, अगर हम जेनिटल पाउच या चैम्बर की बात करते हैं तो ये बेटा मेल में भी होता है और फीमेल में भी होता है, ठीक है भाई, ये तो मेल में भी होगा और फीमेल में भी होगा। इधर हम मेल दिखा देते हैं या इधर फीमेल कर देते हैं, चलो इधर हम मेल दिखा देते हैं। अब हम बातें करते हैं कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। अगर हम आपसे पूछें कि ये जेनिटल पाउच फीमेल में किस किस सेगमेंट से मिलने से बनता है, तो फीमेल के केस में अगर बात आएगी तो आपको ध्यान रखना है यहां पर सेवेंथ, मैंने बड़ा लिख रहा हूं, उसका भी पीछे एक राज है, एट प्लस नाइन, ये ट्रिक आपको याद दिलाएगी। यहां जो सेवन सेगमेंट होता है ये लार्ज होता है प्लस बोट शेप होता है, ये एनसीईआरटी की लाइन है बिल्कुल। तो सेवन सेगमेंट लार्ज होगा, बोट शेप होगा और फीमेल चैम्बर का फॉर्मेशन वेंट्रल साइड पर, कहां पर? वेंट्रल। इन तीन सेगमेंट के फ्यूज होने से, यानी तीन नीचे की साइड में तीन सेगमेंट फ्यूज होकर के एक बड़ा सा चैम्बर बना देंगे, पाउच बना देंगे। सेवन, एट और नाइन नीचे फ्यूज होकर के एक चैम्बर बनाएंगे, उस पाउच को, चैम्बर को हम क्या बोलेंगे? आप बोलोगे फीमेल जेनाइटल चैम्बर या पाउच, जिसके अंदर एक्सटर्नल जेनाइटेलिया या जेनिटल पार्ट होंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना वेंट्रल साइड पर फ्यूजन होगा यहां पर, और वेंट्रल साइड पर सेवन, एट और नाइन सेगमेंट के फ्यूज होने से फीमेल जेनाइटल पाउच या चैम्बर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अगर इस चैम्बर की बात करते हैं तो इसमें भी दो पार्ट हो सकते हैं, इसमें भी दो पार्ट हो सकते हैं, एक एंटीरियर और एक पोस्टीरियर। यह भी एनसीईआरटी में दे रखा है। जैसे समझना मेरी बात, मैं थोड़ा समझा, समझाने के लिए डायग्राम बना रहा हूं। ये फीमेल चैम्बर है, इस तरीके से फीमेल चैम्बर होगा, और दिखाई देते हैं आपको डायग्राम तो हमारे पास है ना। अगर हम फीमेल चैम्बर की बात करते हैं तो वो फीमेल चैम्बर के अंदर समझना, ये पूरा फीमेल जेनिटल चैम्बर है, तो इसमें ऊपर वाले पार्ट को तो हम बोलते हैं एंटीरियर पार्ट और नीचे वाले पार्ट को बोलेंगे पोस्टीरियर पार्ट। एंटीरियर और पोस्टीरियर। तो एंटीरियर पार्ट में क्या-क्या मिलता है? ये ग्लैंड होती है स्पर्मेथिका, इसकी ओपनिंग भी एंटीरियर पार्ट में होती है, तो स्पर्मेथिका की ओपनिंग एंटीरियर पार्ट में, वजाइना की ओपनिंग एंटीरियर पार्ट में, और ये कोलेटरल ग्लैंड की ओपनिंग भी एंटीरियर पार्ट में।
यानी एंटीरियर पार्ट में तीन तीन ओपनिंग है बेटा, opening of spermatheca, opening of collateral gland और ओपनिंग ऑफ फीमेल गोनोपोर। ये मैं अभी इस डायग्राम पर आऊंगा तो समझाऊंगा, अभी तो मैं सिर्फ एक ड्रॉप करके बता रहा हूं। एंटीरियर पार्ट पर ये देखिए, पोस्टीरियर पार्ट पर क्या है, काइटिन की प्लेट, इनको गोनापोफाइसिस बोलते हैं। ठीक है, यहां इरेज कर दिया है। तो वापस आ रहे हैं जहां थे, क्योंकि क्वेश्चन यहां एनसीईआरटी में डायरेक्टली पूछा जाता है। अगर हम जेनिटल चैम्बर या पाउच की बात करते हैं बेटा, तो फीमेल में पाउच किस किस सेगमेंट के फ्यूज होने से बनता है? वेंट्रल साइड पर बनता है, बड़ा होता है, लार्ज होता है बेटा, और बोट शेप होता है। इसमें जो अगर हम एंटीरियर की बात करते हैं, इधर पोस्टीरियर की बात करते हैं, तो एंटीरियर पार्ट पर क्या क्या होगा? एंटीरियर पार्ट पर थ्री ओपनिंग होंगे। ठीक है, opening of, opening of number one female gonopore, female gonopore मतलब फीमेल जेनिटल पोर को बोलते हैं। इसके अलावा spermatheca, opening of spermatheca, spermatheca हम आगे भी बताएंगे अगर आपको नहीं पता तो, इसकी ओपनिंग भी एंटीरियर पार्ट पर होती है। और opening of collateral gland, opening of collateral gland, ये सब कहां होते हैं बेटा? एंटीरियर, फीमेल जनरल पाउच के एंटीरियर पार्ट पर। देखो पोस्टीरियर पर क्या होता है, अगर हम पोस्टीरियर की बात करते हैं तो पोस्टीरियर पार्ट पर तो क्या होते हैं, काइटिनियस प्लेट होते हैं, इनको फेलोमियर्स भी बोल सकते हो या गोनापोफाइसिस बोल सकते हो, गोनापोफाइसिस, क्योंकि एनसीईआरटी ने गोनापोफाइसिस लिख रखा है, हमने वही चीज लिख दी, आपको याद रहे। ऐसे ही अगर मेल की बात आए तो बच्चे सबसे ज्यादा मेल में कंफ्यूज होते हैं, क्यों? क्योंकि मेल में लिखा हुआ है डोर्सल साइड पर और वेंट्रल साइड पर, क्योंकि बच्चे कहते हैं सर जेन-, जेनिटल पाउच तो वेंट्रल साइड पर होगा, तो ये एनसीईआरटी डोर्सल क्यों लिख रही है? एनसीईआरटी लिखती है डोर्सल साइड पर नाइन प्लस टेन सेगमेंट और वेंट्रल साइड पर नाइन सेगमेंट के फ्यूज होने से मेल जेनिटल चैम्बर या पाउच बनता है। बच्चे कंफ्यूज, सर पाउच तो नीचे होगा पर इसका पाउच अलग टाइप का होता है। देखना, समझना मेरी बात, अगर हम पाउच की बात करता हूं ना तो ये ऐसे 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 होता है, ठीक है, पीछे। तो अगर पीछे देखोगे तो यहां पर, समझना मेरी बात, ऐसे ये जो पाउच बनेगा ना, ये पाउच है, इस तरीके से पाउच है, ये पाउच इस तरीके से बना हुआ है ऐसे, यानी यहाँ ये नाइन सेगमेंट है, यहाँ टेन सेगमेंट है, और जबकि यहाँ पर ये क्या हो गया, ये यहाँ से बेंड कर गया, यानी नीचे की साइड में आप बोल सकते हो टेन सेगमेंट वाला पार्ट नहीं होता ये। तो अगर मेल में देखते हैं तो मेल में ऊपर से चैम्बर ब्रॉड होता है, नीचे से नैरो होता है। आप समझ ऊपर से तो ब्रॉड है, नीचे से नैरो, क्योंकि ऊपर से नाइन और टेन सेगमेंट के फ्यूज होने से बना है और नीचे ओनली नाइन सेगमेंट के फ्यूज होने से बना है। तो आप बोल सकते हो डोर्सल साइड पर नाइन्थ और टेंथ सेगमेंट और वेंट्रल साइड पर नाइन, और डोर्सल साइड की प्लेट को हम बोलते क्या है, आप जानते हो टर्गा, टर्गा यानी नाइन्थ और टेंथ टर्गा और नाइन्थ स्टर्ना या स्टर्नाइट्स के फ्यूज होने से इस चैम्बर का फॉर्मेशन होता है। समझ गए होगे, वेंट्रल साइड पर ओनली नाइन, जबकि डोर्सल साइड पर एक छेद होता है बेटा, इसको बोलते हैं एनस, एनस। तो anus present on dorsal side. अब समझ में आ पा रहा होगा आपको अच्छे से। तो इसी के बेस पर हम कहते हैं इसको भी हम डोर्सल और वेंट्रल में डिवाइड कर सकते हैं। तो डोर्सल, तो डोर्सल साइड पर क्या देखने को मिलता है आपको, एनस। वेंट्रल, वेंट्रल पर क्या देखने को मिलेगा भाई, वेंट्रल पर काइटिन के प्लेट देखने को मिल रहे हैं, उनको गोनेपोफाइसिस भी बोल सकते हैं या एक्सटर्नल जेनाइटेलिया भी बोल सकते हो, या काइटिन के प्लेट है तो उनको हम फैलोमियर्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। वेंट्रल साइड पर क्या होते हैं, फैलोमियर्स, या आप इसको गोनेपोफाइसिस भी बोल सकते हो, गोनेपोफाइसिस, या इसको आप, ठीक है, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया भी बोल सकते हो, एक्सटर्नल। अब कभी कंफ्यूजन नहीं आएगा, ये मोर कंफ्यूजिंग सिस्टम है यहां पर, तो सारे कंफ्यूजन को मैंने दूर कर दिया है आपका कि क्या किस तरीके से किसका अरेंजमेंट होता है। अब कंफ्यूजन आ ही नहीं सकता, ठीक है, पॉसिबल ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं बेटा, ये हमारा एक पार्ट कंप्लीट हो गया COCKROACH की पूरी मॉर्फोलॉजी एनाटॉमी। अब हम बात करते हैं इसकी, ठीक है, सॉरी मॉर्फोलॉजी कंप्लीट हो गई, अब हम बात करते हैं इसकी एनाटॉमी। अब एनाटॉमी में बात करेंगे तो सिस्टम, तो सारे सिस्टम को लेकर चल रहे हैं स्टेप बाय स्टेप एक एक करके, ठीक है। अगर हम सिस्टम की बात करते हैं तो नंबर वन सिस्टम हम लेके चल रहे हैं यहां पर भाई, एलिमेंट्री कैनाल, मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम की बात चल रही है। किसकी बात चल रही है यहां पर, डाइजेस्टिव सिस्टम, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करते हैं तो अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करते हैं तो उसकी एलिमेंट्री कैनाल को हमने थ्री पार्ट में डिवाइड किया है। Number one fore gut, number two mid gut, number three hind gut.
भाई हमारी भी तो गट थ्री पार्ट में डिवाइड है, फोर गट, मिड गट और हाइंड गट। भाई फोर गट तो अपर वाला पार्ट हो गया, हाइंड गट लास्ट वाला पार्ट हो गया एनल कैनाल वाला, और बीच में जो बचा हुआ सारा का सारा मिड गट, ठीक है। तो अब इसकी फोर गट, मिड गट और हाइंड गट को हम थ्री पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। तो सबसे पहले फोर गट का ओरिजिन क्या होगा, ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा पोर्शन आएगा, फोर गट में क्यूटिकल होती है या नहीं होती। तीसरा पॉइंट बनता है फोर गट कहां से कहां तक होती है। तो फोर गट माउथ से गिजार्ड तक होती है, ठीक है। ओरिजिन फोर गट का ध्यान रखना है आपको, एक्टोडर्मल, एक्टोडर्मल। आपको सर याद कैसे रहेगा, समझाता हूं अभी मैं। मिड गट, मिड गट की बात करते हैं तो ओरिजिन क्या होगा मिड गट का, आप लोग के एंडोडर्मल। भाई इसमें क्यूटिकल होती है या नहीं होती, क्यूटिकल। और थर्ड ध्यान रखना है इसके अंदर भी कहां से कहां तक, भाई मिड तो पूरा ही है, it is responsible for digestion of food, for digestion and absorption. यही वाला पार्ट डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन में पार्टिसिपेट करता है। ऐसे ही हाइंड गट में थ्री पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन मिल जाएगा यहां से। ओरिजिन क्या है, एक्टो। क्यूटिकल होती है नहीं होती, क्यूटिकल। और तीसरा कहां से कहां तक, इलियम से रेक्टम, यानी गिजार्ड और इलियम के बीच में टोटली मिड गट है। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब कैसे याद रखोगे इसको, भूलने के कोई टेंशन ही नहीं है, अपना तो ध्यान है ना। हमारी जो फोर गट है एक्टोडर्मल ओरिजिन, हमारी हाइंड गट है एक्टोडर्मल ओरिजिन, और हमारी मिड गट है एंडोडर्मल ओरिजिन। वही तो हमने यहां बताया है आपको, एक्टो, एक्टो और एंडोडर्मल। तो क्या याद करना है, कुछ भी नहीं करना आपको, याद हो गया आपको। अगला आपको क्या याद रखना है आपको इसके अंदर, भाई क्यूटिकल, क्यूटिकल का ओरिजिन एक्टोडर्म से होता है, यानी जहां पर एक्टोडर्म है वहां क्यूटिकल है। मींस यहां पर क्यूटिकल होगी क्योंकि एक्टोडर्म है, यहां क्यूटिकल होगी क्योंकि एक्टोडर्म है, बट यहां पर क्यूटिकल नहीं होगी क्योंकि यहां पर एक्टोडर्म नहीं है। तो आपको यह भी याद नहीं करना, याद हो गया। हाँ, पार्ट वाली बात आती है तो याद रहेगा, गिजार्ड तक फोर गट होती है और इलियम से एनस तक यानी लास्ट तक आप बोलोगे रेक्टम तक हाइंड गट होती है। तो मिडल वाला पार्ट मिड गट, और मिड गट ही वो जगह है जहां डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन होता है। एक बात तो ये समझ में आ गई आपको। अब एनसीईआरटी का डायग्राम हम एक्सप्लेन कर देते हैं, एकदम क्लियर हो जाएगा। भाई फेरिंग्स, सलाइवरी ग्लैंड, तो हम सलाइवरी ग्लैंड की बात करते हैं पहले। अगर हम सलाइवरी ग्लैंड की बात करते हैं, समझना कितने होते हैं सलाइवरी ग्लैंड, वन पेयर।
कैसे होते हैं भाई? एक ग्लैंड के अंदर दो लोब होते हैं, बायलोब्ड, बायलोब्ड। ये सलाइवरी ग्लैंड जो होते हैं बेटा, ये अपना याद रखना, हमारी salivary gland carbohydrate digestive enzyme release करते हैं, तो इसकी सलाइवरी ग्लैंड भी only carbohydrate releasing enzyme release करते हैं। रिलीज कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिव एंजाइम्स, एकदम क्लियर। अब भाई सबसे पहले क्या आएगी? ईसोफेगस। बिल्कुल ईसोफेगस से ही मैं लेके चल रहा हूं, ईसोफेगस, ईसोफेगस। अगर मैं ईसोफेगस की बात करता हूं तो ये ईसोफेगस नैरो पार्ट होता है जिसके अंदर सलाइवरी ग्लैंड ओपन कर रहे हैं, यही आगे जाकर के ब्रॉड पार्ट में कन्वर्ट हो जाता है, इसको क्या बोलते हैं? क्रॉप। तो क्रॉप का काम क्या होता है बेटा? क्रॉप का काम होता है स्टोरेज ऑफ फूड। क्रॉप का मेन वर्क क्या होता है? Storage of food. Food को स्टोर करने का काम करता है, क्योंकि क्रॉप और गिजार्ड COCKROACH में भी होते हैं और क्रॉप और गिजार्ड बर्ड्स में भी होते हैं, विदाउट एनी एक्सेप्शन। ऐसी कोई भी बर्ड नहीं होती जिसके पास क्रॉप और गिजार्ड नहीं होते। ये वो फीचर है जो विदाउट एनी एक्सेप्शन सारे बर्ड्स में देखने को मिलता है। तो क्रॉप के बाद क्या आएगा? गिजार्ड। आ जाते हैं गिजार्ड के ऊपर। गिजार्ड, और हम गिजार्ड की बात करते हैं बेटा, तो गिजार्ड ये एक वो जगह है, वो चक्की है, देखा होगा, चक्की देखी होगी, चक्की में ऊपर वाला पार्ट होता है, उसमें आप ठीक है अपना मटेरियल डाल देते हो, मतलब क्रॉप, फिर नीचे दो ठीक है स्टोन के पार्ट रोटेट करते हैं, यानी वहां पर वो ग्राइंड होता है। तो गिजार्ड में भी सिक्स काइटिनियस टीथ होते हैं जो उस मटेरियल को ग्राइंड करने का काम करते हैं। तो गिजार्ड की अगर हम बात करते हैं तो यहां क्या होते हैं बेटा, ठीक है, इसमें होते हैं six chitinous teeth for grinding of food. भाई फूड की ग्राइंडिंग में हेल्प करता है गिजार्ड, सिक्स काइटिनियस टीथ। भाई ये होगी फोर गट, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं मिड गट। तो एक्चुअल में फोर गट और मिड गट के जंक्शन पर यहां देखने को मिलता है, ये आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल रहे हैं, इनको बोलते हैं हेपेटिक, हेपेटिक सीके। पहला क्वेश्चन बनेगा कितने हेपेटिक सिक्के होते हैं, आप बोलने वाले हो यहां हेपेटिक सीके बेटा अप्रोक्सीमेटली सिक्स टू एट तक हो सकते हैं। ये क्या करते हैं भाई, हिपा, हिप्पो, हिपार, हिपार मतलब लिवर, यानी लिवर की तरह वर्क करेगा, पर हमारा लिवर के अंदर एंजाइम रिलीज नहीं होते, बट इसके लिवर में यानी हेपेटिक सीके एंजाइम रिलीज करते हैं। तो ये रिलीज करते हैं, ठीक है, carbohydrate, fat and protein.
डाइजेस्टिव एंजाइम, यानी तीनों टाइप के एंजाइम रिलीज करने में कैपेबल होते हैं। हेपेटिक सिके कहां होते हैं? प्रेजेंस, ध्यान रखना, आप बोलोगे जंक्शन ऑफ फोरगट और मिडगट, अगर जंक्शन टर्म नहीं दे रखा तो आप मिडगट लगाओगे, ठीक है, बिटवीन फोरगट एंड मिडगट, वहां ये प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब बात आती है मिडगट, ठीक है, मिडगट की अगर बात करते हैं, ठीक है, मीजेंट्रॉन भी बोलते हैं, मिडगट भी बोलते हैं, ठीक है, तो समझ ही रहे हो। तो मिडगट की अगर बात करते हैं तो समझना होगा यहां पर, जब फूड गिजार्ड से मिडगट में एंटर करता है तो इस फूड को, क्योंकि मिडगट में क्यूटिकल नहीं होती, तो इस मिडगट को भाई क्यूटिकल प्रोटेक्टिंग लेयर है, फोरगट में है, हाइंडगट में है, तो फोरगट और हाइंडगट क्यूटिकल से प्रोटेक्टेड है, बट मिडगट क्यूटिकल से प्रोटेक्टेड नहीं है। तो यहां इस फूड से प्रोटेक्ट करने के लिए मिडगट की वॉल एक लेयर रिलीज करती है मिडगट के ऊपर, समझना, इसको बोलते हैं पेरीट्रॉफिक मेम्ब्रेन, जो फूड के ऊपर होती है। तो फूड हो गया मान लो फूड, और फूड के ऊपर जो लेयर होगी इसको क्या बोलने वाले हैं, इसको बोलने वाले हैं हम पेरीट्रॉफिक मेम्ब्रेन, पेरीट्रॉफिक मेम्ब्रेन। तो पेरीट्रॉफिक मेम्ब्रेन पर दो तीन पॉइंट बनते हैं बेटा। ये एक परमिएबल मेम्ब्रेन है जो एंजाइम्स के लिए भी परमिएबल है और डाइजेस्टिव फूड के लिए भी परमिएबल है। पहली बात, तो एंजाइम जा भी सकते हैं, फूड को डाइजेस्ट भी कर सकते हैं और डाइजेस्टिव फूड यहां से अगेन बाहर आकर के एब्जॉर्ब भी हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि इस पेरीट्रॉफिक मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन या सीक्रेशन कौन करता है? वॉल ऑफ मिडगट, ये मत भूलना। तो ध्यान रखना है आपको, पेरीट्रॉफिक मेम्ब्रेन की अगर बात आती है तो पहली बात आएगी क्या, पेरीट्रॉफिक मेम्ब्रेन को रिलीज कौन करता है? तो secrete by wall of midgut. जो मिडगट की वॉल है वो इस पेरीट्रॉफिक मेम्ब्रेन को रिलीज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, सीक्रेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। पहला भाई क्या प्रेजेंट प्रोटेक्टिंग लेयर है, कहां प्रेजेंट होती है? प्रेजेंट अराउंड फूड, फूड के अराउंड होती है, ठीक है। किस किस के लिए परमेबल होती है? परमिएबल फॉर, भाई ये फूड के लिए भी होती है परमेबल और एंजाइम्स के लिए भी होती है। बस सारे क्वेश्चन यहीं से मिल जाएंगे आपको। अब यहां पर क्या देखने को मिल रहे हैं आपको? यहां देखने को मिल रहे हैं मालपिगिन ट्यूब्यूल।
मालपिगिन ट्यूब्यूल। भाई कितने हो, कितने होते हैं ये मालपिगिन ट्यूब्यूल? 100 से लेकर के 150, 100 से लेकर के 150 तक होते हैं। क्या काम करते हैं ये मालपिगिन ट्यूब्यूल? एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन कहां होते हैं? मिड गट और हाइंड गट के जंक्शन पर, ठीक है। तो दो तीन पॉइंट ध्यान रखने हैं। प्रेजेंट कहां होते हैं, पहले करते क्या हैं? एक्सक्रीशन, इसको डिटेल में आगे लेके चलेंगे हम। कहां प्रेजेंट होते हैं? Present between mid and hind gut. बस फिनिश, यहां तक भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब आप समझते हो आगे क्या दे रखा है, इलियम दे रखा है। भाई इलियम के बाद कौन दे रखा है यहां पर? भाई इलियम समझ ही रहे हो आप, कोलोन आप समझ ही रहे हो। और कोलोन किसमें खुलता है यहां पर? कोलोन की ओपनिंग हो रही है यहां पर रेक्टम में। ये क्या है? रेक्टम। भाई हमारे रेक्टम में यानी हमारी लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है, बस इसके रेक्टम में भी क्या होते हैं? 6 रेक्टल पैपिले होते हैं। किसके लिए? For absorption of H two O water. बस समझ में आया होगा भाई, फूड इंटेक करेगा, ईसोफेगस से क्रॉप में स्टोर होगा, गिजार्ड में ग्राइंडिंग होगी और कहां एंटर कर जाएगा? मिड गट। हेपेटिक सिक के सारे एंजाइम रिलीज करेंगे, डाइजेशन होगा और फूड के अराउंड पेरिट्रोफिक मेम्ब्रेन रिलीज होगी, किसके through? Wall of mid gut. यहां से डाइजेस्ट होता हुआ होता हुआ इलियम वाले पार्ट में आएगा, एक्सक्रीटरी मटेरियल सारा का सारा बॉडी का कहां जाएगा? इस मिड, मिड गट में आ जाएगा। और यहां से होता हुआ ये सारा अनडाइजेस्टेड फूड रेक्टम में, रेक्टम में 6 रेक्टल पेपिला होंगे जो फूड से वाटर को एब्जॉर्ब कर लेंगे, रिमेनिंग पार्ट बाहर, फिनिश। कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए, हर पॉइंट आपको इस डायग्राम से क्लियर है। अब सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करते हैं। तो COCKROACH क्या, हर एनिमल के सर्कुलेटरी सिस्टम में तीन चीजें होती हैं, एक हार्ट, एक वो फ्लूइड जो उसमें रोटेट करता है, ठीक है, और या तो कैविटी होगी या वेसल्स होंगे। तो इसका सर्कुलेटरी सिस्टम किस टाइप का होगा, ओपन या क्लोज? आप जानते हो open type of circulatory system, open type of circulatory system, ठीक है। तो ध्यान रखना है open type of circulatory system cockroach में होता है, मींस इसमें ब्लड वेसल्स नहीं होते, मींस इसमें लैक्यूना बॉडी की कैविटी या हीमोसील होती है जिसके अंदर सारे ऑर्गन फ्लोट करते हैं, यानी हर ऑर्गन के लिए कोई स्पेसिफिक वेसल्स नहीं होती। तो इस टाइप के सिस्टम को हम क्या बोलते हैं? Open type of circulatory system, ठीक है। तो open type of circulatory system यहां प्रेजेंट होता है। इसमें तीन चीजें होंगी बेटा, क्या क्या? हार्ट, खास बात क्या है इसकी हार्ट की, इसका हार्ट न्यूरोजेनिक होता है, न्यूरोजेनिक। हमारा हार्ट मायोजेनिक होता है। कितने चैम्बर होते हैं? 13।
चैम्बर्ड, थर्टीन चैम्बर्ड होता है। हमारे में फोर चैम्बर होते हैं, यहां पर थर्टीन चैम्बर्ड हार्ट है इसका। दूसरा आपको ध्यान रखना है यहां पर भाई ब्लड, यहां जो ब्लड होता है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हीमोलिम्फ। हीमोलिम्फ, भाई हीमोलिम्फ क्यों बोल रहे हैं इसको? क्योंकि ये कलरलेस होता है। कलरलेस क्यों कलरलेस होता है? क्योंकि यहां पर रेस्पिरेटरी पिगमेंट एब्सेंट होते हैं, क्योंकि इसको रिक्वायरमेंट ही नहीं है ब्लड की फॉर ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस, क्योंकि यहां पर गैसेस का ट्रांसपोर्ट अलग तरीके से होता है ट्यूबुलर सिस्टम के थ्रू। इसको हम नेटवर्क ऑफ ट्यूब्यूल बोलते हैं, ट्रैकियल रेस्पिरेशन बोलते हैं। वो ट्यूब्स डायरेक्टली ऑक्सीजन को कहां, टिश्यू के अंदर, टिश्यू से सीओ टू को बाहर। तो यहां पर ब्लड का रोल ही नहीं है, इसलिए ब्लड विदाउट रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है, इसीलिए इसको हीमोलिम्फ बोलते हैं, इसीलिए कलरलेस होता है, ठीक है। और नंबर थर्ड आपको क्या याद रखना है यहां पर, भाई वेसल्स तो होते नहीं है, ब्लड कैविटी होती है। ब्लड कैविटी क्या बोलते हैं इस ब्लड कैविटी को? इसको बोलते हैं हीमोसील। यानी यहां पर हीमोसील होती है, इसमें सारा का सारा ब्लड भरा हुआ होता है, open type of circulatory system. अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें और क्या दे रखा है एनसीईआरटी ने। एनसीईआरटी ने एक डायग्राम दे रखा है सर्कुलेटरी सिस्टम का। तो इस डायग्राम का व्यू डोर्सल व्यू दे रखा है, पर हम इसका लेटरल व्यू दिखाएंगे तो समझ में अच्छे से आएगा इसका, ठीक है। अगर आप इसका लेटरल व्यू देखोगे डायग्राम का, COCKROACH ये फ्लेक्सिबल नेक है, ये लेटरल व्यू आ गया। COCKROACH को ध्यान से देखोगे तो इसका हीमोसील में डायफ्राम होते हैं जो परफोरेटेड होते हैं। परफोरेटेड का मतलब उनमें पोर होते हैं, ये परफोरेटेड डायग्राम डायफ्राम होते हैं इसके अंदर। अपर वाले चैम्बर में देखोगे तो यहां पर आपको क्या देखने को मिलने वाला है, यहां पर आपको हार्ट देखने को मिलने वाला है, थर्टीन चैम्बर्ड हार्ट। कितने चैम्बर? थर्टीन चैम्बर्ड। मैं काउंट नहीं किए, अप्रोक्सीमेटली मतलब थर्टीन चैम्बर है, ठीक है। और इन चैम्बर में ऐसे समझ में नहीं आएगा, मैं अलग से समझा देता हूं। यहां हर चैम्बर को डायफ्राम से जोड़ने के लिए कुछ मसल्स होते हैं, इनको एलआरई मसल्स बोलते हैं। ट्वेल्व पेयर एलआरई मसल्स होते हैं। तो इसको हम समझाने के लिए क्या करते हैं, एक डायग्राम अलग बना देते हैं। देखो इस तरीके से होगा, ये ऐसे, ये चैम्बर दूसरे चैम्बर से जुड़ा हुआ होगा ऐसे, ऐसे, फिर सेम ऐसे चैम्बर आगे, यानी ये इस तरीके से चैम्बर होंगे, आपस में जुड़े हुए होंगे। इंटरनल स्ट्रक्चर दिखा रहा हूं इसका मैं। और यहां हर चैम्बर को कनेक्ट करने के लिए ये मसल्स होते हैं, इनको एलरी मसल्स बोलते हैं, इनको एलरी मसल्स बोलते हैं, जो डायफ्राम से इसको कनेक्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। एनसीईआरटी ने भी दिखा रखा है इसको, ठीक है। यहां पर सेंटर में आप देखोगे ध्यान से तो यहां पर आपको वॉल्व देखने को मिलते हैं, ये वॉल्व हैं, हर चैम्बर के जंक्शन पर वॉल्व होते हैं और हर चैम्बर के अंदर दो ऑस्टिया भी होते हैं। It is also act as, ये तो क्या है, वॉल्व। 13 चैम्बर है तो कनेक्शन कितने होंगे, 12, तो वॉल्व कितने होंगे आप बोलोगे 12 इन नंबर। अच्छा, यहां पर ये ओपनिंग दिख रही है, इनको क्या बोलते हैं, ऑस्टिया। दो चैम्बर के बीच में भाई दो ऑस्टिया, आप समझ गए ना मेरी बात। तो 13 चैम्बर के बीच में आप समझ रहे हो ना 12 पेयर ऑस्टिया, तो कितने होते हैं, 12 pair. Ostia also act as valve, ठीक है। और ये तो आपको एलरी मसल्स दिख ही रहे हैं आपको, ठीक है, दिस इज एलरी मसल्स, ठीक है, एलरी, एलरी मसल्स। अगर एलरी मसल्स की बात करते हैं तो ये 12 अगेन पेयर होते हैं, 12 पेयर, तो ये पेयर में है 12 पेयर, हर चैम्बर को कनेक्ट करने का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये अरेंजमेंट है डोर्सल साइड पर। हार्ट कहां होता है, डोर्सल साइड पर होता है। जबकि वेंट्रल साइड पर क्या होती है, nerve cord, 1 2 3 4 5 6, 6 ganglia तो उसके अंदर कहां होते हैं, एब्डोमेन में, और 1 2 3, 3 गैंग्लिया थोरैक्स में होते हैं। तो थोरैक्स में 3, ये तो ये क्या होगी, nerve cord, ventral nerve cord, dorsal heart, ठीक है। यहां पर भी इस कैविटी को भी 3 पार्ट में डिवाइड कर सकते हो भाई। जिस कैविटी के अंदर हार्ट है पेरिकार्डियल कैविटी, पेरिकार्डियल कैविटी, जिसमें बॉडी के ऑर्गन होते हैं पेरीविसरल कैविटी, पेरीविसरल कैविटी, और बेटा जहां पर नर्व कॉर्ड होती है इसको पेरी न्यूरल कैविटी। नर्व कॉर्ड कहां होती है, प्रेजेंट इन पेरी न्यूरल कैविटी। सब समझ में आ रहा होगा पोजीशन क्या है, कहां कैसे, ठीक है। तो एक्चुअल में अगर इसकी डोर्सल व्यू देखोगे तो 13 चैम्बर अरेंज हैं और हर चैम्बर से 12 पेयर एलरी मसल्स अरेंज हैं। हर चैम्बर के बीच में एक वॉल्व होता है, तो टोटल वॉल्व कितने हो गए, 12 इन नंबर, और हर वॉल्व के लेफ्ट एंड राइट पर 1 पेयर ऑस्टिया होते हैं, ठीक है। तो 12 पेयर ऑस्टिया हो गए, आप समझ रहे हो। तो जब इस मैकेनिज्म तो नहीं दे रखी है इन्होंने, तो मैकेनिज्म में जाओ भी मत, स्ट्रक्चर पर एकदम फोकस करो जो एनसीईआरटी ने दे रखा है, हमने उसको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया। यहां पर जो हीमोसील है इसको 3 पार्ट में डिवाइड कर दिया आपने, pericardial cavity, perivisceral cavity, और पेरीन्यूरल कैविटी, यानी हीमोसील का वो पार्ट जिसमें हार्ट होता है पेरिकार्डियल, जिसमें ऑर्गन होते हैं पेरीविसरल, जिसमें नर्व कॉर्ड होती है, ठीक है, इसमें नाइन गैंग्लिया होते हैं, वो पेरीन्यूरल कैविटी। क्लियर है बिल्कुल। दो डायफ्राम हो गए, डॉर्सल वेंट्रल, ठीक है, ये इंटरनल स्ट्रक्चर हो गया। हार्ट की पोजीशन मैंने बताई दी है, कितने इसमें वॉल्व होते हैं, कितने इसमें ऑस्टिया होते हैं, कितने इसमें एलरी मसल्स होते हैं। डायग्राम मैकेनिज्म की अभी क्रैश कोर्स में जरूरत नहीं है क्योंकि एनसीईआरटी में इतना नहीं दे रखा, बस सफिशियंट है। अब रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करते हैं तो COCKROACH में क्या होता है, नेटवर्क ऑफ ट्यूब्यूल। भाई इसका रेस्पिरेटरी सिस्टम की हम बात करेंगे, ठीक है, तो यहां इसको बोलते हैं ट्रैकियल रेस्पिरेशन मिलता है। इसमें क्या मिलता है, ट्रैकियल, ट्रैकियल रेस्पिरेशन। तो COCKROACH में बेटा ट्रैकियल रेस्पिरेशन होता है, ध्यान रखना, ट्रैकियल रेस्पिरेशन होता है पहली बात, ट्रैकियल रेस्पिरेशन पहली बात। दूसरी बात ध्यान रखनी है COCKROACH के अंदर, भाई ट्रैकियल रेस्पिरेशन तो है, तो यहां पर क्या है, नेटवर्क ऑफ रेस्पिरेटरी ट्यूब्यूल। यहां क्या है बेटा, network of respiratory tubules open outside through, किसके थ्रू ओपन करता है, स्मॉल ओपनिंग, क्या बोलते हैं इनको, स्पाइरिकल। ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो अगर स्पाइरिकल्स के थ्रू ओपन करता है, स्पाइरिकल्स कहां प्रेजेंट होते हैं, जो लेटरल साइड में प्लेट होती है, pleura, present on pleura, pleuron, present on pleuron, pleuron plate पर ये स्पाइरिकल्स छोटी छोटी ओपनिंग प्रेजेंट होते हैं। तो नंबर ऑफ स्पाइरिकल पे क्वेश्चन आएगा, ये तो ये क्वेश्चन बनेगा, नंबर ऑफ स्पाइरिकल कितने होते हैं, ये क्वेश्चन बनेगा, नंबर ऑफ स्पाइरिकल्स। तो आप बोलोगे इसके नंबर जो होते हैं बेटा, ठीक है, टेन पेयर, पेयर में होते हैं, जिसमें आपको ध्यान रखना है। ये भी पूछ सकता है थोरैक्स में कितने होते हैं, एब्डोमेन में कितने होते हैं, two pairs in thorax and eight pair in abdomen. बस ये सारे क्वेश्चन बनते हैं, very very important. Number of spiracles कितने कहां होते हैं, ये क्वेश्चन आएगा। ओपनिंग को बोलते क्या है, स्पाइरिकल्स। ये एनसीईआरटी की लाइनें समझ में आई होगी। मैं वापस एनसीईआरटी पर आ रहा हूं।
तो the respiratory system consist of a network of trachea. Diagram बना के भी दिखाता हूं अभी। जो ओपन किसके करते हैं, open through 10 pair small holes, जिनको क्या बोलते हैं, spiracle, present on lateral side of body, मतलब प्लूरॉन पर मिलते हैं। इनमें क्या होते हैं बेटा, थिन ब्रांचिंग ट्यूब्स होते हैं, इनको ट्रैकियल ट्यूब्स कहते हैं, जो आगे जाकर के ट्रैक्यूल में डिवाइड हो जाते हैं। अभी समझाता हूं इसको मैं। जो ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करते हैं, ठीक है, टिश्यू और एटमॉस्फेयर के बीच में ऑक्सीजन और CO2 के लिए। और इन ओपनिंग को कंट्रोल करने के लिए यहां पर स्फिंक्टर भी होता है, ठीक है, जहां पर एक्सचेंज ऑफ गैसेस किसके थ्रू होता है, आप बोलोगे exchange of gases take place the tracheal tracheoles by diffusion, diffusion के थ्रू होगा, ट्रैकियोल्स के थ्रू होगा। अब समझाता हूं इसी चीज को एकदम क्लियर कट करके सुपर तरीके से। तो एक बात तो समझ में आ गई आपको स्पाइरिकल से रिलेटेड, अब और समझ में अच्छे से आ जाएगी। देखो ये स्पाइरिकल है, ओपनिंग ऑफ ट्रैकिया, स्पाइरिकल्स। इसके अंदर एक मसल्स होती है बेटा, इसको बोलते हैं स्फिंक्टर, जो इसकी ओपनिंग को ऑन ऑन मतलब क्लोज और ओपन करने का काम करता है, ठीक है। स्पाइरिकल्स एक चैम्बर में ओपन करते हैं और ये चैम्बर अगेन ये ट्रैकिया बनाता है, ऐसे ऐसे ट्रैकिया, और ये ट्रैकिया आगे जाके छोटी छोटी ब्रांचों में डिवाइड होती है। इन छोटी छोटी ब्रांचों को ट्रैकियोल बोलते हैं, ठीक है। तो समझ में आएगा अभी, ठीक है। ये ट्रैकिया या थिक क्यूटिकल होती है जो ट्रैकिया को कोलैप्स होने से रोकती है, ठीक है। यहां से air in and out air, मैंने बताया था ये ओपनिंग किस प्लेट पर लगे हुए होते हैं, ये ओपनिंग लेटरल साइड में प्लेट होती है, क्या बोलते हैं इसको, प्लूरा या प्लूरॉन, प्लूरॉन पर लगे हुए होते हैं। और जो अंदर आपको दिख रहा है इसको क्या बोलते हैं, स्फिंक्टर, एनसीईआरटी में दे रखा है स्फिंक्टर, जो ओपनिंग को कंट्रोल करता है। और इस ओपनिंग को क्या बोलते हैं, स्पाइरिकल्स। स्पाइरिकल्स यहां तक समझ में आया आपको। स्पाइरिकल्स एयर का एंटर करती है एट्रिया, ये किसमें, ये फिर यहां से कहां जाती है, ट्रैकिया, ट्रैकिया से कहां जाती है, ट्रैकियोल, ट्रैकियोल्स। अब ये ट्रैकियोल डायरेक्ट टिश्यू में जा रहे हैं, ये ट्रैकियोल डायरेक्ट टिश्यू में पेनिट्रेट कर रहे हैं, ये सीधे टिश्यू में गए, ये ट्रैकियोल सीधे टिश्यू में जा रहे हैं, टिश्यू में, ये ट्रैकियोल सीधे टिश्यू में एंटर कर रहे हैं, ठीक है। और टिश्यू दिखा देते हैं यहां बना करके हम, ठीक है। ये सब टिश्यू है, ये, ये टिश्यू दिखा दो, ये सब टिश्यू है, ये सब टिश्यू है बेटा, ठीक है। ये सब क्या है, टिश्यू।
यानी यहां जो एयर है डायरेक्ट टिश्यू में जा रही है, ठीक है। यहां से टिश्यू से डिफ्यूजन हो रहा है, ये डिफ्यूजन हो रहा है, ये बाहर अंदर, ठीक है, गैसेस का कंटिन्यू डिफ्यूजन चल रहा है। तो आप समझ गए। तो यहां पर कंटिन्यू बेटा ऑक्सीजन टिश्यू के पास, CO2 वापस ट्रैक्यूल में, ठीक है, CO2 ट्रैक्यूल में, ऑक्सीजन टिश्यू के पास, ये डिफ्यूजन, यानी इनको किसी भी मीडिएटर की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, समझ रहे हो ना। अब समझ में आया होगा एनसीईआरटी की पूरी लाइन कि यहां पर स्पाइरिकल्स होते हैं, ठीक है, जो स्फिंक्टर से कनेक्टेड होते हैं, atria, trachea, trachea divided into fine branch tracheole, और जो डायरेक्टली टिश्यू में ऑक्सीजन और CO2 के डिफ्यूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। इसकी ओपनिंग को कंट्रोल करने के लिए स्फिंक्टर, ठीक है। अब यहां मैंने बताया था कि यहां एयर इन एंड आउट हो रही है, तो एयर को इन एंड आउट, लंग्स तो है नहीं ना इसके पास, तो मैंने बताया था टर्गोस्टर्नल मसल्स, तो टर्गोस्टर्नल मसल जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो दोनों प्लेट पास आएंगे, एयर बाहर, जब रिलैक्स करेंगे दोनों प्लेट दूर जाएंगे, अगेन एयर, आप समझ रहे मेरी बात, अंदर, फिर एयर बाहर, एयर अंदर। तो टर्गोस्टर्नल मसल्स जो पहले मैंने इस लेक्चर में समझाया, स्टार्टिंग में समझाया, तो अब यहां ब्रीदिंग में कौन हेल्प करता है, ठीक है, ठीक है, तो आप लिख सकते हो यहां पर टर्गो स्टर्नल मसल्स हेल्प इन ब्रीथिंग, यानी जब ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे बेटा तो प्लेट पास पास आएंगे, मतलब एक्सपायरेशन। भाई किसी भी चीज को आप दबाओगे तो एयर बाहर ही तो निकलेगी, और जब रिलैक्स करेंगे तो एयर अंदर, इंस्पायरेशन। बस ये मैकेनिज्म होती रहती है जब इसको रिक्वायरमेंट होती है और ट्रैक्यूल से इसका काम होता रहता है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम एकदम कंसेप्चुअल क्लियर हो गया होगा। अब रेस्पिरेशन के बाद हम बात करते हैं बेटा, ठीक है, एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो एक्सक्रीटरी सिस्टम में ध्यान रखना है भाई COCKROACH यूरिकोटेलिक होता है। कौन होता है बेटा? यूरिकोटेलिक, क्योंकि यूरिक एसिड इसका एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है जो बाहर निकालेगा यूरिक एसिड, ठीक है। इसका main excretory organ Malpighian tubule बता चुका हूं मैं। मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या है इसका? मालपिगियन ट्यूब्यूल। कितने मालपिगियन ट्यूब्यूल्स होते हैं ये भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। कितने होते हैं आप बोलोगे 100 से लेकर के 150, ठीक है, मालपिगियन ट्यूब्यूल होते हैं, ठीक है। ये मालपिगियन ट्यूब्यूल इंटरनली लाइंड किससे होते हैं? ये इंटरनली लाइंड होते हैं, ठीक है। Each tubule is lined by glandular and ciliated cell, internally lined by Glandular and ciliated cell, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या करते हैं समझा रहा हूं डायग्राम बना करके। ये नाइट्रोजनस वेस्ट को produce, they absorb nitrogenous waste produced and convert into uric acid, और ये which is excrete out through the hind gut. तो यूरिक एसिड में कन्वर्ट करके उसको हाइंड गट के थ्रू एक्सक्रीट आउट करते हैं, इसलिए इसको यूरिकोटेलिक बोलते हैं। मैकेनिज्म बताने वाला हूं। इसमें अदर, अब क्वेश्चन आएगा, इसमें अदर एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या क्या है, ये क्वेश्चन बनता है। एक फैट बॉडी होते हैं बेटा, ये भी एक्सक्रीशन का काम करते हैं, नंबर वन। यहां पर नेफ्रोसाइट होते हैं, ठीक है, ये भी एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं, हार्ट से जुड़े हुए होते हैं। यहां पर यूरिकोस ग्लैंड होते हैं, यूरिकोस पर क्वेश्चन आता है, ये भी एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं। और यूरिकोस ग्लैंड की अगर बात करते हैं, present only in male COCKROACH, कहां पर प्रेजेंट होते हैं? Present on long tubule, long tubule पर लगे हुए होते हैं, समझाऊंगा। It is responsible for again sexual dimorphism, यानी ऐसे कैरेक्टर जो मेल और फीमेल COCKROACH को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं उसको सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म, समझ रहे हो ना? बड़ा बढ़िया क्वेश्चन बनता है। बताओ इनमें से सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म को कौन रिप्रेजेंट करता है, तो आपको पता होना चाहिए एनल स्टाइल, आपको पता होना चाहिए, ठीक है, यूरिकोस ग्लैंड आपको पता होना चाहिए, मशरूम ग्लैंड जो बताने वाला हूं मैं मेल COCKROACH में देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें क्या है, कहीं ना कहीं मेल और फीमेल को डिस्टिंग्विश, और बाद बाकी कॉमन चीजें तो आप जानते ही हो, ठीक है। इसके अलावा, ठीक है, ये मेन पार्ट क्या हो गया, मेन पार्ट तो हो गया मालपिगिन ट्यूब्यूल, और ये एडिशनल में क्या क्या याद रखना है आपको, नेफ्रोसाइट, यूरिकोस ग्लैंड और फैट बॉडी, ये भी एक्सक्रीशन में पार्टिसिपेट करते हैं, मतलब अदर एक्सक्रीटरी सबस्टेंस के रूप में होते हैं। तो अब हम मालपिगिन बॉडी को समझाते हैं आपको डिटेल में। ये एक्चुअल में जो क्वेश्चन बने हुए हैं NEET में आए हुए क्वेश्चन है सारे, हम उसी की बात करेंगे। एक ट्यूब्यूल को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे इससे। सिंगल ट्यूब्यूल है, इसकी एपिथेलियम ग्लैंडुलर और सिलिएटेड होती है, बताया मैंने अभी आपको। ये कहां पर ओपन कर रही है, मिड गट और हाइंड गट के जंक्शन पर है, यानी अपने एक्सक्रीटा को कहां पर रिलीज करेगी, हाइंड गट में, ठीक है। अब समझना मेरी बात, मान लो हम दिखा देते हैं यहां पर टिश्यू, ये बॉडी टिश्यू है, टिश्यू, ये जो लिक्विड भरा हुआ है चारों तरफ हीमोलिम्फ, हीमोलिम्फ। अब जो बॉडी टिश्यू जो होते हैं वो हीमोलिम्फ में अपने एक्सक्रीटरी सबस्टेंस को किस फॉर्म में रिलीज करते हैं, एक क्वेश्चन तो NEET में ये आया हुआ है, दो क्वेश्चन बनते हैं। एक्स जितने भी बॉडी टिश्यू होते हैं जो हीमोसील में, हीमोलिम्फ में पड़े हुए हैं, अपने एक्सक्रीटरी सबस्टेंस को किस फॉर्म में रिलीज करते हैं, आप बोलोगे ये रिलीज करते हैं पोटेशियम यूरेट की फॉर्म में, पोटेशियम यूरेट। पहला क्वेश्चन तो आएगा कि समझ गए होगे मेरी बात, पहला क्वेश्चन तो यही आएगा कि बॉडी टिश्यू एक्सक्रीटरी सबस्टेंस को किस फॉर्म में रिलीज करते हैं, ठीक है, पोटेशियम यूरेट। अगला क्वेश्चन बनता है कि नेफ्राइटिक ट्यूब्यूल इस एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को, समझना, एक चीज और दिखा देते हैं इसके अंदर, इसको थोड़ा डबल करके दिखाते हैं, इसे आपको समझ में आएगा। अगला क्वेश्चन बनेगा कि जो मालपिगियन ट्यूब्यूल्स हैं वो इस एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को किस फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं, अगेन पोटेशियम यूरेट। दो क्वेश्चन बहुत पैट हैं, आएँगे समझ लो एक तरीके से पूछे जाते हैं। अगर हम मालपिगियन ट्यूब्यूल की बात करते हैं तो ये स्ट्रक्चर है किसका, मालपिगियन ट्यूब्यूल का, ठीक है, समझ गए होगे, मालपिगियन ट्यूब्यूल की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। अब क्या होगा, यहां ये क्या है, एपिथेलियम, सिलिएटेड ग्लैंडुलर एपिथेलियम है, मालपिगियन ट्यूब्यूल जिससे मिलकर बना होता है। एक सेल को बाहर निकाल के दिखाते हैं इसमें हो क्या रहा है, इस सिलिएटेड ग्लैंडुलर एपिथेलियम में हो क्या रहा है आफ्टर एब्जॉर्प्शन। तो जब पोटेशियम यूरेट अंदर एंटर करता है, कौन एंटर कर रहा है, पोटेशियम यूरेट, तो ये पोटेशियम यूरेट कन्वर्ट होता है इस एपिथेलियम के अंदर, किसमें कन्वर्ट होता है, potassium bicarbonate, potassium bicarbonate plus uric acid के अंदर, यूरिक एसिड के अंदर। यानी नेफ्राइटिक ट्यूब्यूल, समझना, पोटेशियम, पोटेशियम यूरेट को कन्वर्ट करते हैं पोटेशियम बाइकार्बोनेट में, फिर यहां जो रिलीज करेंगे वो क्या रिलीज करेंगे, potassium bicarbonate plus uric acid, uric acid. अब क्या होगा, ये पोटेशियम बाइकार्बोनेट काम की चीज है, वो आगे जाकर के क्या हो जाएगी, absorb. Uric acid excretory material है, क्या निकल जाएगा बाहर। यानी नेफ्रॉन का कुछ पार्ट तो काम करता है किसका, सीक्रेशन का, ये क्या सीक्रेट कर रहा है, सीक्रेशन, और कुछ पार्ट काम कर रहा है एब्जॉर्प्शन। हमारी किडनी के भी नेफ्रॉन होते हैं, ये मालपिगियन ट्यूब्यूल बिल्कुल ऐसे तो काम कर रहे हैं जैसे हमारी किडनी के नेफ्रॉन करते हैं, कहीं सीक्रेशन भी कर रहे हैं और एब्जॉर्प्शन भी कर रहे हैं, काम की चीज को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, एक्सक्रीटरी सबस्टेंस को रिलीज कर देते हैं, वही तो ये कर रहा है भाई। बाइकार्बोनेट आयन आप जानते हो हमारी बॉडी में पीएच को मेंटेन करने का काम करते हैं, यहां भी वही काम कर रहे हैं बेटा, ठीक है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि इसका जो सिस्टम जो है बेटा, ये मालपिगियन ट्यूब्यूल, ये ऑस्मो रेगुलेशन, इस मैकेनिज्म को क्या बोलते हैं, ऑस्मो रेगुलेशन, यानी जहां पर सीक्रेशन और एब्जॉर्प्शन दोनों होता है इसको हम बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेशन। तो क्वेश्चन क्या क्या बनते हैं, टिश्यू किस फॉर्म में रिलीज करते हैं, मालपिगियन ट्यूब्यूल किस फॉर्म में इसको एब्जॉर्ब करते हैं, किस फॉर्म में रिलीज होता है बाहर। मैकेनिज्म समझ में आ गई होगी। नर्वस सिस्टम एक लाइन में क्यों छोड़ते हैं इसको, नर्वस सिस्टम को भी कराई देते हैं, ठीक है। अगर हम नर्वस सिस्टम की बात करते हैं तो नर्वस सिस्टम को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। देखो भाई, एक तो ब्रेन हो गया इसके अंदर, एक नर्व कॉर्ड हो गई। भाई ब्रेन पे क्वेश्चन आता है, ब्रेन को बोलते क्या हैं, इसके ब्रेन को बोलते हैं भाई गैंग्लियाज होते हैं सारे सारे, ठीक है। सुप्रा ईसोफेगियल गैंग्लिया, यानी ईसोफेगस से ऊपर एक बड़ा सा गैंग्लिया होता है जो उसके ब्रेन को बनाता है, इसको सुप्रा ईसोफेगल गैंग्लिया बोलते हैं। और उस गैंग्लिया से एक नर्व कॉर्ड जुड़ी हुई होती है, ठीक है। तो इस नर्व कॉर्ड जो वेंट्रल साइड में होती है, वेंट्रल होती है, जो ध्यान रखना है डबल होती है, जो सॉलिड होती है। हमारी नर्व कॉर्ड डॉर्सल साइड में होती है बेटा, सिंगल होती है और होलो होती है, ध्यान रखना है आपको ये वाली बात। अब नर्व कॉर्ड की बात करते हैं तो गैंग्लिया कितने होते हैं, नंबर ऑफ गैंग्लिया, तो इसमें नाइन गैंग्लिया होते हैं, नाइन। मैंने डायग्राम बना के दिखाया भी था। अब क्वेश्चन ये आता है कितने गैंग्लिया कहां होते हैं, तो आपको पता है थ्री इन थोरैक्स, सिक्स इन एब्डोमेन। एकदम क्लियर, खत्म नर्वस सिस्टम, ठीक है। Brain supraoesophageal ganglia, nerve cord ventral double solid, हमारी डॉर्सल सिंगल हॉलो होती है। नाइन गैंग्लिया होते हैं, वेंट्रल साइड पर लगे हुए होते हैं, थ्री थोरैक्स में होते हैं और सिक्स एब्डोमेन में। इसके अलावा कोई क्वेश्चन बनता ही नहीं है। अब फाइनली हम आते हैं इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम, समझना अच्छे से, ठीक है। मेल और फीमेल को हम कंपाइल करते हैं अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी डायग्राम। देखो भाई, सबसे पहले हम बात करते हैं टेस्टीज। सेगमेंटेशन मत भूल जाना, क्योंकि एनसीईआरटी ने सेगमेंटेशन दे रखा है, उस पर क्वेश्चन आता है। अगर हम टेस्टीज की बात करते हैं तो टेस्टीज ध्यान रखना है वन पेयर, वन पेयर होते हैं, दिख रहे हैं आपको। हर टेस्टीज में वन टू थ्री ऐसे लोब बने हुए होते हैं, वन टू थ्री, थ्री से फोर तक लोब हो सकते हैं, ठीक है, थ्री टू फोर लोब्ड, ठीक है, ये भी समझ में आ रहा है, थ्री टू फोर लोब्ड होते हैं इसके अंदर, ठीक है। इसके अलावा टेस्टिस की बात आती है, किस सेगमेंट पर टेस्टिस होते हैं, अगर सेगमेंट काउंट करोगे ना तो ये होते हैं बेटा, सेगमेंट पर क्वेश्चन आएगा, ठीक है, फोर टू सिक्स सेगमेंट, पहली बात टेस्टिस कंप्लीट आपकी। भाई टेस्टिस में क्या होता है? स्पर्म का फॉर्मेशन। ये स्पर्म कहां जाएंगे? वास डिफरेंस में। ये वास डिफरेंस स्पर्म को लेके कहां जाएगी? इस ग्लैंड के अंदर, जो आपको फ्लावर लाइक ग्लैंड दिख रही है, इसको मशरूम ग्लैंड बोलते हैं। तो मशरूम ग्लैंड का फॉर्मेशन किस किस से हो रहा है, ध्यान रखना। मशरूम ग्लैंड का formation small tubule, long tubule और सेमिनल वेसिकल तीनों के मिलने से बनती है। तो सबसे पहले मैं लॉन्ग ट्यूब्यूल की बात करता हूं। चलो पहले स्मॉल ट्यूब्यूल से लिख देते हैं, स्मॉल ट्यूब्यूल, पहले ग्लैंड आ जाएगा यहां पर, ठीक है। स्मॉल ट्यूब्यूल, लार्ज ट्यूब्यूल और सेमिनल वेसिकल, तीनों के बारे में लिखना है, तीनों के फंक्शन लिखता जा रहा हूं। तो सबसे पहले लॉन्ग ट्यूब्यूल क्या करते हैं? ये सीक्रेट करते हैं, secrete inner layer, inner layer of spermato, समझाता हूं अभी। जबकि स्मॉल ट्यूब्यूल क्या रिलीज करते हैं बेटा? स्मॉल ट्यूब्यूल की बात आती है तो ये न्यूट्रिशन फिल न्यूट्रिशन इन स्पर्मेटोफोर, समझाता हूं अभी एक एक चीज। इसके अलावा सेमिनल वेसिकल क्या काम करते हैं? स्टोरेज, स्टोरेज ऑफ स्पर्मेटोफोर। चलो तीनों बात समझ में आ रही है, और इन तीनों को समझाता हूं, नहीं समझ में आएंगे तो समझाऊंगा, टेंशन मत लेना, एक एक चीज क्लियर कर दूंगा। इन तीनों को मिलाकर के हम क्या बोलते हैं? मशरूम ग्लैंड। जो किस सेगमेंट पर होती है यह भी दे रखा है, सिक्स एंड सेवेंथ सेगमेंट, ये मत भूल जाना। कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर सेमिनल वेसिकल क्या मशरूम ग्लैंड में इंक्लूड होते हैं? यस बेटा, सेमिनल वेसिकल भी मशरूम ग्लैंड में इंक्लूडेड होते हैं। यानी वास डिफरेंस और इजैक्यूलेटरी डक्ट के बीच में जो भी कुछ आएगा, all are included in this mushroom gland. तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बनते हैं, तीनों पॉइंट हो गए। अब समझने की कोशिश करना भाई, यहां पर जो स्पर्म रिलीज होते हैं वो कहां, वास डिफरेंस से कहां जाएंगे? इनके अंदर। तो सबसे पहले किसके पास जाएंगे? लॉन्ग ट्यूब्यूल। अगर मैं लॉन्ग ट्यूब्यूल की बात कर रहा हूं, जो बाहर लग रहे हैं ना, ये बाहर वाले लॉन्ग ट्यूब्यूल हैं। इन लॉन्ग ट्यूब्यूल की टिप पर लगे होते हैं यूरिकोस ग्लैंड, यूरिकोस, समझाया भी था मैंने, only present in male cockroach in long tubule, ठीक है। अब ये यूरिकोस ग्लैंड क्या बनाते हैं? ये एक चैम्बर बनाते हैं, एक पाउच।
इसको बोलते हैं स्पर्मेटोफोर, यानी स्पर्म को बियर करने वाला पैकेट। तो उसकी एक लेयर बनाते हैं कौन? लॉन्ग ट्यूब्यूल। शॉर्ट ट्यूब्यूल क्या काम करते हैं? अच्छा, इनमें कौन भर जाते हैं आके? स्पर्म, स्पर्म भर के। शॉर्ट ट्यूब्यूल क्या काम करते हैं? इसमें न्यूट्रिशन भरते हैं इन स्पर्म्स के लिए, ठीक है। अब एक लेयर वाले इस पैकेट को सेमिनल वेसिकल क्या कर लेते हैं अपने अंदर आकर के? स्टोर। एक लेयर वाले पैकेट्स को स्टोर, जिनमें क्या है? न्यूट्रिशन और स्पर्म। तो तीनों का समझ, काम समझ में आया बेटा। लॉन्ग ट्यूब्यूल सिक्रेशन किसका करते हैं? Secretion inner layer of, secrete inner layer of spermatophore, ठीक है। Secretion of, secretion of inner layer of spermatophore पहला। स्मॉल ट्यूब्यूल क्या काम करते हैं? फिल न्यूट्रिशन स्पर्मेटोफोर, स्पर्मेटोफोर में न्यूट्रिशन फिल करने का काम करते हैं। सेमिनल वेसिकल क्या काम करते हैं? नीचे हैं, दिख नहीं रहे यहां पर, इंटरनल होते हैं स्ट्रक्चर, इसके अंदर होगा यहां पर, इसमें सारे के सारे स्पर्मेटोफोर भर जाएंगे। तो सेमिनल वेसिकल क्या काम करते हैं? इन स्पर्मेटोफोर को बियर करते हैं, स्टोर करते हैं, ठीक है, कॉपुलेशन से पहले। इन तीनों के मिलने से मशरूम ग्लैंड बनती है, दिख रही होगी आपको मशरूम लाइक स्ट्रक्चर, जो सिक्स और सेगमेंट सेवेंथ सेगमेंट पर प्रेजेंट होती है, six to segment seventh segment. ये सारे पॉइंट हैं जो क्वेश्चन जो बनते हैं। अब क्या होगा बेटा, अब समझना भाई, यहां पर स्टोर हैं। अब कॉपुलेशन का जब टाइम होगा, ड्यूरिंग कॉपुलेशन, तब ये एक लेयर वाले स्पर्मेटोफोर इस इजैक्यूलेटरी डक्ट से पास होंगे। तब ये इजैक्यूलेटरी डक्ट क्या काम करेगी? ये भी, ये भी पार्टिसिपेट करेगी। इजैक्यूलेटरी डक्ट की अगर मैं बात करूं तो ये इजैक्यूलेटरी डक्ट भी बेटा, ये भी पार्टिसिपेट करती है। ये इजैक्यूलेटरी डक्ट ये भी सीक्रेट करती है, सीक्रेट मिडिल लेयर, क्योंकि स्पर्मेटोफोर में थ्री लेयर होते हैं, समझना, मिडिल लेयर ऑफ स्पर्मेटोफोर, यानी स्पर्मेटोफोर की एक लेयर और बन जाएगी, इसके ऊपर एक लेयर और बन जाएगी। इस लेयर को कौन बनाएगा? इजैक्यूलेटरी डक्ट। क्लियर है बिल्कुल। अब ये टू लेयर वाले स्पर्मेटोफोर कहां पर आने वाले हैं बेटा? ये टू लेयर वाले स्पर्मेटोफोर ये नीचे हैंग करेंगे, एक लेयर और टू लेयर, जिनमें कौन भरे हुए? स्पर्म्स। अब एक ग्लैंड दिख रही होगी आपको, फैलिक ग्लैंड। कौन सी ग्लैंड बेटा? फैलिक ग्लैंड। ये फैलिक ग्लैंड, ये देखो यहां से होती हुई ग्लैंड, यहां से होती हुई, ये अपने सीक्रेट के पीछे है, यहां से होती हुई ये इनके ऊपर एक लेयर और रिलीज करेगी। यानी फैलिक ग्लैंड इस टू लेयर वाले पाउच के ऊपर, चैम्बर के ऊपर एक लेयर और बनाएगी। यानी अगर मैं फैलिक ग्लैंड की बात करता हूं तो phallic gland also responsible for secretion of, ठीक है, आउटर लेयर ऑफ स्पर्मेटोफोर। जगह नहीं है, कोई नहीं, एक काम करते हैं बस, टेस्टिस को हम यहां लिख देते हैं one pair, one pair, three to four lobed. किस सेगमेंट पर होते हैं? फोर टू सिक्स सेगमेंट। अब हम बात करते हैं, कलर चेंज कर देते हैं। अब हम बात करते हैं फैलिक ग्लैंड। ये क्या करते हैं? ये सीक्रेट करते हैं, सीक्रेट, तो कोई लिखने की जरूरत नहीं है, मैं तो आपके ब्रेन में सेट कर रहा हूं। Secrete outer layer, outer layer of spermatophore, spermatophore. अब एक एक बात समझ में आएगी, ठीक है। टेस्टिस में स्पर्म बनेंगे, ये स्पर्म वास डिफरेंस से होते हुए कहां जाएंगे? मशरूम ग्लैंड। तो पहले स्पर्म का इंटरेक्शन किससे होगा? Long tubule. लॉन्ग ट्यूब्यूल क्या बनाएंगे? लॉन्ग ट्यूब्यूल एक लेयर वाला पैकेट बनाएंगे। शॉर्ट ट्यूब्यूल क्या करेंगे? इस एक लेयर वाले पैकेट में न्यूट्रिशन फिल करेंगे और साथ में कौन फिल हो जाएंगे इसके अंदर? स्पर्म। अब इस एक लेयर वाले पैकेट को सेमिनल वेसिकल क्या करेंगे? स्टोर, और इंतजार करेंगे कॉपुलेशन का। जब कॉपुलेशन होगा तब इजैक्यूलेटरी डक्ट से पास होगा, तो इजैक्यूलेटरी डक्ट इसके अराउंड एक लेयर और बना देगी। जब नीचे जेनिटल चैम्बर में आएगा तो फैलिक ग्लैंड, फैलिक ग्लैंड इसके ऊपर एक लेयर और रिलीज कर देंगे। अब तैयार हो गया थ्री लेयर वाला पाउच स्पर्मेटोफोर। तो टोटल कितने लेयर बन गए स्पर्मेटोफोर में? Three layer. अब ये थ्री लेयर वाला पाउच स्पर्मेटोफोर तैयार है ड्यूरिंग कॉपुलेशन, ठीक है, तैयार है फीमेल में ट्रांसफर करने के लिए। तो एक एक का काम समझ में आ रहा होगा बेटा, हर किसी काम मैंने क्लियर कर दिया। अब फाइनली जब कॉपुलेशन होगा तो यहां पर मैंने बताया था फेलोमियर्स, मैंने स्टार्टिंग में समझाया था मेल जेनिटल पार्ट्स में क्या है, ये सब क्या है? फेलोमियर्स, ठीक है, लेफ्ट फेलोमियर्स, राइट फेलोमियर्स, ठीक है, वेंट्रल फेलोमियर्स, ये सब क्या है बेटा? फेलोमियर्स, काइटिन की प्लेट्स होते हैं बेटा, ठीक है। इन फेलोमियर्स को और टाइटिलेटर को, सूडोपेनिस को, सबको मिलाकर के हम क्या बोलते हैं? एक्सटर्नल जेनाइटेलिया। ये सब एक्सटर्नल जेनाइटेलिया हैं। इन एक्सटर्नल जेनाइटेलिया की मदद से इस पाउच को फीमेल में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। और मैं ये मैं बता चुका हूं, जो मेल जेनिटल पाउच होता है बेटा, genital pouch ninth plus tenth dorsal और नाइन्थ वेंट्रल प्लेट के फ्यूज होने से बनता है, ये हम पहले ही बता चुके हैं आपको, ठीक है। अब एक एक चीज क्लियर होगी बेटा कि यहां पर स्पर्म वास डिफरेंस है मशरूम ग्लैंड, मशरूम ग्लैंड की जब बात आती है तो long tubule, short tubule, seminal vesicle तीनों के मिलने से मशरूम ग्लैंड बन रहे हैं, तीनों के फंक्शन। एक लेयर वाला स्पर्मेटोफोर जब इजेक्यू में एंटर करेगा एक लेयर और बन जाएगी, नीचे आएगा फैलिक ग्लैंड इसके ऊपर एक लेयर और बना देंगे, फिर एक्सटर्नल जेनाइटेलिया की मदद से इसको फीमेल चैम्बर में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। फिनिश। हर पॉइंट क्लियर है, हर चीज इससे बाहर कुछ नहीं जाएगी, सारे पॉइंट आपके सामने हैं, ठीक है। अब बताती है फीमेल, भाई फीमेल में क्या हो रहा है, फीमेल में भी देख लेते हैं। देखो अगर हम फीमेल की बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं ओवरी। तो फीमेल में ओवरी भी कितने होते हैं? वन पेयर, वन पेयर। और हर एक ओवरी में कितने ओवेरियोल होते हैं ये ध्यान रखना है। ईच कंटेन एट ओवेरियोल्स। भाई हर एक ओवरी में एट ओवेरियोल होते हैं, ठीक है। तो भाई eight, one two three four, eight इधर होंगे बेटा, एट ओवेरियोल इधर होंगे तो एट इधर होंगे, तो टोटल कितने ओवेरियोल हो गए? टोटल सिक्सटीन ओवेरियोल हो गए, ठीक है। टोटल एट प्लस एट मतलब सिक्सटीन। तो एक बार में कितने ओवर रिलीज करेंगे ये? सिक्सटीन ओवर रिलीज कर सकते हैं, क्योंकि ओवरी आप समझ गए होंगे सिक्सटीन ओवर रिलीज करेगी। अब ओवेरियोल से जो डक्ट निकलती है क्या बोलते हैं इसको? ओवी डक्ट। ओवेरियोल से ओवी डक्ट, ओवी डक्ट के मिलने से कॉमन डक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है, कॉमन डक्ट बन रही है, इसको हम बोलते हैं कॉमन डक्ट या वजाइना, ठीक है। अब यहां सेगमेंट पे क्वेश्चन आएगा कि ओवरी किस सेगमेंट पर लगी होती है, तो सेगमेंटेशन ध्यान रखना दो से लेकर के छह, two to six segment in case of ovary. पहला, in case of vagina, vagina किस सेगमेंट पर होती है? ये होती है सेवेंथ सेगमेंट, सेवन सेगमेंट पर वजाइना होती है। चलो ठीक है। अब वजाइना जहां पर वहां देखो एक ग्लैंड और दिख रही है, इस ग्लैंड को हम बोलते हैं स्पर्मेथिका। ये यहां से यहां स्पर्मेथिका। अगर स्पर्मेथिका की बात करते हैं, नाम में छुपा हुआ स्पर्म को स्टोर करने वाली स्पर्मेथिका, क्योंकि जब कॉपुलेशन होता है तो मेल क्या करता है, इस स्पर्मेथिका में ही अपने चैम्बर को ट्रांसफर कर देता है। स्पर्मेथिका सारे स्पर्म को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है और फिर हवा के झोंके के साथ ये स्पर्मेथिका उड़ जाती है। समझना मेरी बात, स्पर्मेथिका बाहर, ठीक है। अब सारे स्पर्म कहां फिल हो गए? सारे के सारे स्पर्म बेटा फिल हैं इस स्पर्मेथिका में। स्पर्मेथिका की बात करते हैं तो ये भी पेयर में होती है। स्पर्मेथिका एक नहीं है बेटा, ये एक छोटी एक बड़ी है, पेयर में है, pair, one pair, one pair. किस सेगमेंट पर लगी होती है क्वेश्चन आएगा, सिक्स्थ सेगमेंट, छठवें सेगमेंट पर होती है। ध्यान रखना है आपको, पोजीशन मत समझना, थोड़ा ऊपर होती है, यहां दिखा दिया यहां पर। सिक्स सेगमेंट पर स्पर्मेथिका होती है जो स्पर्म को स्टोर करती है during copulation. Vagina seven segment पर होती है, ठीक है, ध्यान रखना है आपको, नीचे इस ओपनिंग बस वजाइना आ गई, ठीक है। और यहां जो ग्लैंड दिख रहे हैं आपको, branch like structure, collateral gland, means anterior end पर आपको फीमेल पोर दिख रहा है, कोलेटरल ग्लैंड की ओपनिंग दिख रही है और स्पर्मेथिका की ओपनिंग दिख रही है। जबकि पोस्टीरियर एंड पर आपको देखो यहां क्या दिख रहे हैं, ये, ये यहां दिखा देते हैं, इनको गोनेपोफाइसिस बोलते हैं, गोनेपोफाइसिस।
फाइसिस हमने आपको लिखाई दिया था स्टार्टिंग में ही। पोस्टीरियर पर गोनेपोफाइसिस, एंटीरियर पर स्पर्मेथिकल ओपनिंग, कोलेटरल ग्लैंड की ओपनिंग और वजाइना की ओपनिंग, फीमेल गोनोपोर, ठीक है। ये वाला पार्ट तो एंटीरियर हो गया, ऊपर वाला एंटीरियर तो नीचे वाला पोस्टीरियर, एकदम क्लियर है, ठीक है। यहां पर ठीक है वेस्टिब्यूल, इनको भी काइटिन की प्लेट्स होते हैं, इनको वेस्टिब्यूल भी बोल सकते हो। और जेनाइटल चैम्बर, और इनका काम क्या होता है, कोलेटरल ग्लैंड का काम देख लो। कोलेटरल ग्लैंड रिलीज करते हैं बेटा ओथिका, ओ थेका, जिसके अंदर एग होते हैं और फर्टिलाइजेशन होता है। और जनरल पाउच तो मैं बता ही चुका हूं, seventh plus eight plus ninth segment के फ्यूज होने से बनता है, वो फीमेल जेनिटल पाउच है। तो स्ट्रक्चर समझ में आ रहा होगा, वही ओवरी एट, वही वन पेयर ओवरी होते हैं, हर एक ओवरी में एट एट ओवेरियल होते हैं, यानी एक बार में सिक्सटीन एग रिलीज करने में कैपेबल है। ओवी डक्ट के मिलने से कॉमन डक्ट बनती है वजाइना, और उसकी ओपनिंग को हम फीमेल गोनोपोर बोलते हैं, ठीक है। यहां पर स्पर्मेथिक, स्पर्मेथिका है, वन पेयर है, पेयर में है, एक छोटी एक बड़ी है, जो स्पर्म को स्टोर करने का काम करते हैं ड्यूरिंग कॉपुलेशन। अर्थवॉर्म में भी ऐसा ही होता है। Collateral gland again one pair है, जो ऊथिका को रिलीज करते हैं, जो एक पैकेट है जिसमें फर्टिलाइजेशन होता है, समझाते हैं, ठीक है। तो तीनों समझ में आ गए। पोस्टीरियर वाले पार्ट पर गोनेपोफाइसिस काइटिन की प्लेट्स होते हैं, ऐसे ही काइटिन की प्लेट्स को हम, ठीक है, वेस्टिब्यूलम भी बोलते हैं। यहां जेनिटल पाउच दिख रहा होगा आपको, जो सेवन एट नाइन सेगमेंट के फ्यूज होने से बनता है। Segmentation ovary two to six segment, testis four to six segment, ठीक है। यहां पर वजाइना सेवन सेगमेंट, स्पर्मेथिका सिक्स सेगमेंट, वहां पर मशरूम ग्लैंड सिक्स और सेवन सेगमेंट, ठीक है। जेनिटल पाउच मेल में नाइन टेन और नीचे नाइन और फीमेल में सेवन एट नाइन, एकदम क्लियर कट है, डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे। अब क्या होगा देखो आगे, समझना मेरी बात। अब क्या होने वाला है, ये स्पर्मेथिकल ओपनिंग थी, मानो ये स्पर्मेथिका, ये ऐसे, ये ऐसे स्पर्मेथिका थी, ठीक है। ये स्पर्मेथिका कहां खुल रही है, ये फीमेल चैम्बर में खुल रही है, ये फीमेल चैम्बर है, समझना। साथ साथ में क्या थे यहां पर, कोलेटरल ग्लैंड भी थे, ये, ये कोलेटरल ग्लैंड भी है, ठीक है। ये वजाइना हो गई। अब होगा क्या, ये कोलेटरल ग्लैंड एक पाउच बनाएंगे, क्या बनाएंगे, एक पाउच, इसको क्या बोलते हैं, ओथिका, ओ थिका। अब क्या होगा, इस ऊथिका में यहां क्या भरे हुए हैं इसके अंदर, स्पर्म। अब क्या होगा, यहां से तो ऊपर, ऊपर से क्या आएंगे, ओवरी से क्या आएंगे, ओवा, ऊपर से तो ओवा आने वाले हैं, ऊपर से ओवा आएंगे बेटा, ठीक है। तो ऊपर से तो ओवा आएंगे, एक एक करके कितने ओवा आएंगे, यहां पर सिक्सटीन ओवा आएंगे, सिक्सटीन ओवा, और यहां से क्या आएंगे, स्पर्म आएंगे, स्पर्म।
सब किसमें आ गए? इस पाउच में आ गए। अब ये COCKROACH क्या काम करेगा, इस पाउच को धीरे से अपने एक्सटर्नल जेनाइटेलिया की हेल्प से, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया की हेल्प से बाहर रिलीज करेगा ऐसे, और बाहर रिलीज करते ही ये इसके दोनों एंड बंद हो जाएँगे। ठीक है, ये क्या है? ऊथिका, ऊथिका। इस ऊथिका में ध्यान रखना है आपको, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 8 एग ऊपर होंगे और 8 एग नीचे होंगे, यानी टोटल 2 रो होंगी एग की। ठीक है, 6 लगभग 8 ऊपर होंगे, 8 नीचे होंगे। और एनसीईआरटी इसको लिखती है यहां पर 14 टू 16 क्या होंगे बेटा यहां पर एग। समझ में आ गया होगा। ये क्या है? ऊथिका। ऊथिका की लेंथ भी एनसीईआरटी ने दे रखी है, लगभग इसकी जो लेंथ होती है 8 सेंटी, सेंटीमीटर ही है, 8 मिलीमीटर होगी, 8 मिलीमीटर, 8 मिलीमीटर। एक बार चेक कर लेना सेंटीमीटर या मिलीमीटर में, ठीक है। 8 मिलीमीटर के आसपास इसकी ऊथिका की क्या होती है, लेंथ होती है, ये एक बार चेक कर लेना इसको, ठीक है, ठीक है। ऊथिका की लेंथ होती है बेटा, और इसमें ध्यान रखना 8 प्लस 8 यानी 14 टू 16 एग होते हैं अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। और नंबर ऑफ ऊथिका कितने रिलीज करता है ये एक बार में कॉपुलेशन के बाद? अब बोलोगे 9 टू 10 ऊथिका यहां पर क्या होते हैं बेटा, रिलीज होते हैं। ये सारे क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। तो कोलेटरल ग्लैंड बेटा पाउच बनाएँगे ऊथिका, इसमें यहां से तो एग आएँगे ओवा 16, यहां से स्पर्म आएँगे, फर्टिलाइजेशन होगा यूथिका के अंदर, ये बाहर आ गया। 8 और 8 की 2 रो होंगे बेटा, लगभग 8 मिलीमीटर के आसपास इसकी लेंथ होगी, सेंटीमीटर चेक कर लेना, ठीक है। 8 और 8 2 रो होंगी बेटा, एनसीईआरटी इसको 14 टू 16 लिखती है। एक बार में कितनी ऊथिका निकाल सकता है ये ऐसे? 9 टू 10 ऊथिका रिलीज होंगे, कंप्लीट हो गया। अब क्या होगा, अब डेवलपमेंट की बारी आई, ठीक है। अब किसकी बारी आई, डेवलपमेंट की बारी आई। अगर हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो डेवलपमेंट कैसे होना है भाई, एग बन चुके हैं, एग, एग बन चुके हैं, ठीक है। अब एग से डेवलपमेंट कैसे होगा, क्या होगा, वो समझाने वाले हैं सारा का सारा हम आपको। अब समझना है आपको एकदम क्लियर कट करके। क्वेश्चन आएगा डेवलपमेंट किस टाइप का होता है, तो बोलोगे इनकम्प्लीट होता है, यानी डेवलपमेंट का मतलब है मेटामॉर्फोसिस, मेटामॉर्फोसिस। आप बोलोगे इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है, इनकम्प्लीट होती है। इसीलिए इस मेटामॉर्फोसिस को हम पर्टिकुलर नाम से जानते हैं, इसको बोलते हैं पोरोमेटाबोलस, पोरोमेटाबोलस या ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस भी बोल सकते हैं इसको, धीमी गति से होने वाली, ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस। मेटामॉर्फोसिस क्यों बोला इसको ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस, समझना मेरी बात। यहां पर एग, एग से क्या निकलेंगे बेटा, यहां लार्वा नहीं निकलता, यहां पर निम्फ निकलता है। लार्वा होता तो कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होती, और निम्फ से बनता है इमेगो। अगर निम्फ की बात करते हैं तो जुवेनाइल है, इमेगो क्या है, एडल्ट। इस जुवेनाइल से एडल्ट में कन्वर्ट होने में एक साल लगते हैं, वन ईयर। तेरह बार मोल्टिंग होती है, थर्टीन टाइम मोल्टिंग, बहुत बड़ी बात है, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, तेरह बार। थर्टीन मोल्टिंग का मतलब समझते हो, आउटर लेयर का हटना, साइज बढ़ेगा, फिर आउटर लेयर हटेगी, फिर साइज बढ़ेगा, फिर आउटर लेयर हटेगी, तो धीरे धीरे आउटर लेयर का हटना मोल्टिंग कहलाता है, एग का फटना हैचिंग कहलाता है, ठीक है। तो इसीलिए भाई एक साल में हो रही है, इसलिए ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस बोला, बहुत धीमी गति से हो रही है, एक साल में हो रही है। देखने में निम्फ और इमेगो एक जैसे होते हैं, पर अंतर क्या है? अंतर यह है, अगर हम निम्फ की बात करते हैं तो यहां पर ध्यान रखना है आपको गोनैड्स प्लस, ठीक है, wing, both are absent. Wing pad होते हैं, विंग पैड का मतलब जो आगे जाके विंग्स बनाएंगे, पर विंग्स नहीं होते। एक साल में क्या होगा भाई, वन ईयर में थर्टीन टाइम मोल्टिंग होगी, तब गोनैड्स प्लस विंग्स इनका फॉर्मेशन हो जाएगा। इसी को तो बोलते हैं कंप्लीट। समझना मेरी बात, देखने में दोनों एक जैसे होते हैं, निम्फ और इमेगो देखने में बिल्कुल एक जैसे होते हैं, ठीक है। अंतर क्या होता है दोनों के अंदर? अंतर सिर्फ एक ही चीज का होगा, क्या आप समझ गए, गोनैड्स और विंग्स का अंतर होगा। तो ये हो गई gradual metamorphosis, incomplete type of metamorphosis, ठीक है। इसको पॉरोमेटाबोलस टाइप ऑफ मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं। इसीलिए डेवलपमेंट यहां पर, ठीक है, आपको समझ में आ रहा हो किस तरीके से हो रहा है। यहां लार्वा नहीं होता, निम्फ से इमेगो में कन्वर्जन होता है। ये होगा कंप्लीट चैप्टर। एक एक चीज बेटा मैंने आपके ब्रेन में सेट करने की कोशिश की है with diagram, with flow diagram, वो टेक्निक यूज की है जो परमानेंट आपके ब्रेन में छप जाएगी। तो बस ये सुपर सीरीज आपके लिए बहुत बहुत बेनिफिशियल है। थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट।